आज भी याद है मुझे वो दूर गूंजता Train का हॉर्न, जो आज भी मुझे अपनी ओर खींचता है और जिसमें मुझे अपना भविष्य नजर आता है। और सच कहूं तो अब वही मेरा जुनून है, वही मेरी जिद है और वही मेरा सपना।
तो आपकी इसी जिद जुनून और आपके सपने को पूरा करने के लिए हमेशा की तरह एक बार फिर आपके साथ खड़ा है आपका अपना SSC MAKER परिवार, जिसने सपने देखने वाले लाखों बच्चों के सपनों को अपना सपना माना और पूरी जान झोंक कर उन्हें उनकी मंजिल तक पहुंचाया।
तो यदि आप में भी है वही जिद और वही जुनून, तो हम हैं आपके साथ। RAILWAY में एएलपी तथा टेक्नीशियन बनने का सपना देख रहे विद्यार्थियों के लिए SSC MAKER लेकर आया है पायलट बैच, जिसे बेहतरीन अनुभवी अध्यापकों की टीम ने मुख्य रूप से RAILWAY एएलपी तथा टेक्नीशियन के एग्जाम के लिए तैयार किया है।
तो देरी किस बात की, आज ही ज्वाइन करें हमारा पायलट बैच और अपने सिलेक्शन की जिम्मेदारी हमें सौंप दे।
पायलट बैच ज्वाइन करने के लिए Download करें SSC MAKER ऐप और दिए गए नंबर पर कॉल करें।
नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट, एक बार कमेंट करके बताएं तो वॉइस क्लियर है, आवाज स्पष्ट है कि नहीं। आप सभी को good evening, good evening, good evening. जल्दी से आप सभी स्टूडेंट जुड़ जाइए, कॉपी पेन लेके बैठेंगे और आप सभी स्टूडेंट नोट भी करेंगे। आज आप लोगों के लिए एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं और इसको बहुत ही अच्छे तरीके से समझना है। हाँ, चैप्टर का नाम है Train, यानी कि रेलगाड़ी। आप सभी स्टूडेंट जानते होंगे कि Train से क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में देखने को मिलते हैं। आप दोस्तों कोई भी एग्जाम देंगे तो आपको एक या दो क्वेश्चन Train यानी कि रेलगाड़ी से संबंधित प्रश्न देखने को मिलेंगे। अभी इससे पहले दोस्तों हम आप लोगों को पढ़ाए हैं टाइम, स्पीड एंड डिस्टेंस, बहुत ही अच्छे तरीके से आप लोगों ने पढ़ा है और उम्मीद करते हैं पीछे वाली क्लास का आप सभी स्टूडेंट रिवीजन और प्रैक्टिस करके आए होंगे, क्योंकि टाइम, स्पीड, डिस्टेंस से ही रिलेटेड है Train. अगर पीछे वाली क्लास आप किए हैं तो आपके लिए Train के प्रश्नों को समझना बहुत ही आसान होगा। ठीक है, चलिए तो जल्दी से जुड़ जाइए। आप सभी को गुड इवनिंग। ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, आप सभी स्टूडेंट नोट करेंगे और आप सभी स्टूडेंट कॉपी में लिखेंगे। ध्यान दीजिए, कॉपी में आपको लिखना क्या है। आप सभी स्टूडेंट कॉपी में नोट करेंगे Train यानी कि रेलगाड़ी, और ये Train यानी रेलगाड़ी की क्लास वन है, पहला क्लास है। हाँ, पहला क्लास है और उम्मीद करते हैं आप लोग पीछे वाली क्लास का रिवीजन जरूर किए होंगे। मैं डेली इसलिए कहता हूं कि आप लोग रिवीजन करिए, प्रैक्टिस करिए, ताकि जब आप पीछे वाली चीजों को सीखे रहेंगे, पढ़े रहेंगे, तो आगे आप लोगों को सीखने में बहुत ही आसानी होगी। ठीक है, तो आप लोग रिवीजन प्रैक्टिस डेली करिए जो भी क्लासेस हो रही है। चलिए, बहुत अच्छे, हाँ सभी स्टूडेंट जुड़ गए हैं। और एक बात और बता देते हैं, आप लोगों को कहीं पे कोई डाउट रहता है तो आप पूछ सकते हैं। आप यहाँ पे नहीं पूछ पा रहे हैं तो आप हमें इन्स्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। इन्स्टाग्राम पे SSC MAKER सर्च करके आप सभी स्टूडेंट फॉलो कर लीजिए और जुड़ जाइए। और एक बात और हम आप लोगों से बता दें, हाँ आप सभी स्टूडेंट से ध्यान दीजिएगा।
हाँ, कोई भी डाउट हो रहा है तो आप हमसे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे नहीं पूछ पा रहे तो वहां पे भी आप मैसेज कर सकते हैं। और यहाँ पे आप लोगों की जो भी क्लासेस चल रही हैं एकदम बेसिक से चल रही हैं, जीरो लेवल से चल रही है और चैप्टर बाय चैप्टर चल रही है और आपको हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन दिलाने के लिए क्लासेस चल रही है, ठीक है। चलिए तो आज की क्लास को हम आगे कंटिन्यू करेंगे। आप सभी स्टूडेंट को थोड़ा सा जानकारी पहले दे दे, आप सबको पता होना चाहिए कि किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए क्या करते हैं, मीटर पर सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए क्या करते हैं। ये टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस का जो पहला क्लास था उसमें हम आप लोगों को बताए थे। ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, देखिए किलोमीटर प्रति घंटा को अगर हमें कन्वर्ट करना हो किसमें, मीटर पर सेकंड में, तो हम क्या करेंगे, इसमें गुना करेंगे। किससे गुना करेंगे, पांच बटा का अठारह से। ये आप सबको पता होना चाहिए। हाँ, ये आप सबको पता होना चाहिए। और देखिए अगर हम लोगों को मीटर पर सेकेंड को कन्वर्ट करना हो किलोमीटर प्रति घंटा में, तो हम किससे गुना करते हैं, अठारह बटा का पांच से। किससे गुना करते हैं, अठारह बटा के पांच से, ठीक है। आप सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं। अगर आप लोगों के पास दिया हुआ है, ध्यान दीजिएगा, आप सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करेंगे, यहां पे ध्यान दीजिए। हाँ, ये दिया गया है दोस्तों नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा, नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा। इसको हमें बदलना है क्या, मीटर पर सेकंड में। किसमें बदलना है, मीटर पर सेकंड में। तो किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए क्या करते हैं, पांच बटा अठारह से गुना करते हैं। मतलब नब्बे गुने पांच बटा का अठारह। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है, एक बार समझा देते हैं, इसकी क्लास हो चुकी है आप लोगों की, ठीक है। हाँ, इसकी क्लास हो चुकी है। तो अठारह पच्चे क्या होगा नब्बे, और पांच पच्चे क्या होगा पच्चीस। तो ये क्या आएगा, पच्चीस मीटर पर सेकेंड आएगा। क्या आएगा, पच्चीस मीटर पर सेकेंड। अगर हम लोगों के पास हो पच्चीस मीटर पर सेकेंड और हम लोगों को अगर बदलना हो किलोमीटर पर आवर में, किलोमीटर पर आवर में, तो मीटर पर सेकेंड में जब हम अठारह बटा पांच से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, हाँ क्या हो जाएगा, किलोमीटर प्रति घंटा। तो ध्यान दीजिएगा पच्चीस मीटर पर सेकेंड को किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए क्या करेंगे, अठारह बटा पांच से गुना करेंगे। ध्यान दीजिएगा तो ये हो जाएगा पच्चीस गुने अठारह बटा का पांच। तो पांच से पच्चीस कटेगा, पांच पचे पच्चीस और अठारह पच्चे नब्बे, क्या हो जाएगा किलोमीटर पर आवर। ये चीज आप लोग समझ रहे हैं, ये बेसिक कॉन्सेप्ट है। हाँ, सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं, अच्छी बात है। तो बस आप लोगों को याद रखना है, ये ध्यान दीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। हाँ, कन्वर्जन ये जो फॉर्मूला बता रहे हैं आप लोगों को, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए किलोमीटर प्रति घंटा में आप पांच बटा अठारह से गुना करेंगे तो ये मीटर पर सेकंड में बदल जाएगा। जब आप मीटर पर सेकंड को अठारह बटा पांच से गुना करेंगे तो किलोमीटर प्रति घंटा में बदल जाएगा। ये चीज आप लोग सब स्टूडेंट समझ रहे हैं।
और हम उम्मीद करते हैं आप सबको पता भी होगा, क्योंकि टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस की जो आप लोगों की पहली क्लास चली थी उसमें हम ये सारी चीजें आप लोगों को कराए थे, ठीक है। इसी वजह से हम आप लोगों को कहते हैं कि जो भी पीछे की क्लास है उसका आप लोग रिवीजन और प्रैक्टिस करिए। अगर इतना जानते हैं तो Train के प्रश्नों को सॉल्व करने में आपको परेशानी नहीं होगी। और याद करने का आसान तरीका क्या है, किलोमीटर क्या है, किलोमीटर आपके दिमाग में सोचने में क्या आ रहा है, बड़ा आ रहा है किलोमीटर, तो उसको क्या करना है, मीटर में बदलना है, मतलब उसको क्या करना है, छोटे फॉर्मेट में लिखना है। मीटर क्या होता है, छोटा होता है, ठीक है। हाँ, किलोमीटर मीटर समझिएगा, होता तो बराबर ही है, लेकिन अगर सोचा जाए किलोमीटर, ठीक है, किलोमीटर को मीटर में करना है, मतलब छोटे रूप में लिखना है, तो क्या होगा, पांच बटा अठारह, तो ये छोटा वाला है पांच बटा अठारह, छोटे से गुना करेंगे। जब मीटर पर सेकेंड छोटा है, इसको बड़े के रूप में किलोमीटर के रूप में लिखना है, तो क्या करेंगे, अठारह बटा पांच, यानी कि ये बड़ा वाला वैल्यू है, इससे गुना करेंगे। थोड़ा सा अपने दिमाग में ऐसे थॉट रखेंगे, विचार रखेंगे, तो ये पांच बटा अठारह और अठारह बटा पांच में आप कंफ्यूज नहीं होंगे, ठीक है। तो आप लोग क्या रखिएगा, इसे याद रखिएगा। चले आप क्वेश्चन की तरफ, इतना तो आप सभी स्टूडेंट समझ गए हैं, हाँ इतना आप सभी स्टूडेंट जानते हैं, अच्छी बात है। चलिए आगे देखेंगे आप सभी स्टूडेंट क्वेश्चन अब हम लोग देखेंगे। आप सभी स्टूडेंट देखिए पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आप सभी स्टूडेंट देखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से आप सभी स्टूडेंट देखेंगे इस क्वेश्चन को और समझने का प्रयास करेंगे। देखिए आप सबको बस पता होना चाहिए मीटर के साथ क्या होगा, प्रति सेकंड, मीटर के साथ समय का जो इकाई होता है सेकंड होता है। किलोमीटर के साथ क्या होता है, घंटा, आवर, आवर क्या होता है, घंटे का, ठीक है। हाँ ये चीज आपको करना है। आप सभी स्टूडेंट ऐसे कभी भी मत करिएगा किलोमीटर प्रति सेकंड, नहीं, किलोमीटर प्रति सेकंड नहीं होता है, किलोमीटर प्रति आवर होता है, ठीक है। मीटर क्या होता है, मीटर प्रति आवर नहीं होता है, मीटर प्रति सेकंड होता है, ठीक है। बस ये आप सबको पता, किलोमीटर प्रति आवर, मीटर पर सेकंड, ये चीज आपको याद रखना है, ठीक है। बस अब इतना याद है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी स्टूडेंट दे सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है, क्योंकि यहाँ पे जो भी आप लोगों के लिए क्लासेस चलती है एकदम बेसिक से चलती है, हर चैप्टर एकदम बेसिक से स्टार्ट किया जाता है। चलिए यहाँ पे आप लोग देखेंगे क्वेश्चन है, एक 200 मीटर लंबी रेलगाड़ी जिसकी चाल 90 किलोमीटर प्रति आवर है, एक सिग्नल पोस्ट को पार करने के लिए कितना समय लेगी। देखिए यहां पे आप सभी स्टूडेंट देखेंगे, एक 200 मीटर लंबी रेलगाड़ी है, कितनी मीटर, 200 मीटर। रेलगाड़ी की जो लंबाई है वो 200 मीटर है और उसकी जो चाल है रेलगाड़ी की 90 किलोमीटर प्रति घंटा है। एक सिग्नल पोस्ट को पार करने के लिए कितना समय लेगी, ध्यान दीजिए आप सभी स्टूडेंट देखेंगे, ये एक सिग्नल पोस्ट है, सभी स्टूडेंट देखिए ये एक सिग्नल पोस्ट है, ये रेलगाड़ी है, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, ये रेलगाड़ी है चल रही है और इसकी जो चाल है दोस्तों क्या है, 90 किलोमीटर प्रति आवर है। क्या है, 90 किलोमीटर प्रति आवर है। इसको पार करने में, इसको पार करने में ये जो रेलगाड़ी है ध्यान दीजिएगा, इसको पार करने में कितना समय लेगी ये पूछ रहा है। तो आप सभी स्टूडेंट देखिए ज्यादा कुछ नहीं किया जाता है। देखिए इसमें जो दूरी तय करेगी रेलगाड़ी वो क्या करेगी, जो रेलगाड़ी की, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट अच्छे से समझेंगे, जो रेलगाड़ी, जो ये रेलगाड़ी है ये जितनी अपनी लंबाई तय करेगी वही क्या होगा? दूरी, ठीक है। दूरी क्या होगा? आप सभी स्टूडेंट सीखेंगे, समझेंगे। दूरी जो होगा वो क्या होगा? रेलगाड़ी की लंबाई होगा, क्योंकि ये सिग्नल पोस्ट है, इसकी दूरी नगण्य मानी जाती है। क्या है? इसकी दूरी नगण्य, मतलब क्या, एक पोल है या खंबा है तो उसकी दूरी कुछ नहीं होती है। प्लेटफॉर्म हो तो उसकी दूरी है, लेकिन सिग्नल पोस्ट को पार करने में ध्यान दीजिएगा आप सब स्टूडेंट अच्छे से सीखेंगे। हाँ अभी बता रहे हैं आप लोगों को, सिग्नल पोस्ट को पार करने के लिए क्या होगी, रेलगाड़ी की जो लंबाई है वही दूरी होता है, ठीक है, ये आपको पता है। तो अब आप सभी स्टूडेंट देखिए, यहां पे 90 किलोमीटर प्रति आवर है, क्या है, 90 किलोमीटर प्रति आवर है। यहां पे रेलगाड़ी की लंबाई क्या है, मीटर में है, तो इसको अगर हम मीटर पर सेकंड में बदले तो क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा, 90 किलोमीटर प्रति घंटा को हमें क्या करना है, मीटर पर सेकंड में बदलना है। किसमें बदलना है, मीटर पर सेकंड में। आप सब स्टूडेंट देखेंगे मीटर पर सेकंड में बदलना है, तो क्या होगा, 90 गुने पांच बटा का अठारह, ये होगा मीटर पर सेकंड। तो अठारह पच्चे नब्बे और पांच पच्चे क्या होगा, पच्चीस, पच्चीस मीटर पर सेकंड। ये क्या है, ये रेलगाड़ी की चाल है। देखिए किलोमीटर में क्या है, किलोमीटर में क्या है, 90 किलोमीटर प्रति घंटा। मीटर पर सेकंड में बदलेंगे तो क्या होगा, 25 मीटर पर सेकंड। और आप सबको पता है, यहां पे सारे फॉर्मूले एक बार और लिख देते हैं। चाल बराबर क्या होता है, चाल बराबर होता है दूरी बटा का समय। चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा का समय। और समय बराबर क्या होता है, समय बराबर होता है दूरी बटा का चाल। ध्यान दीजिएगा। और आप सब स्टूडेंट को पता है दूरी बराबर क्या होता है, दूरी बराबर होता है चाल गुने समय। क्या होता है, चाल गुने समय। ये आप सबको पता है। हम लोगों से पूछ क्या रहे, कितना समय लेगी, तो समय बराबर क्या होता है, दूरी बटा का चाल। समय बराबर क्या होता है, यहां पे लिख देते हैं, ध्यान दीजिएगा आप सब स्टूडेंट, इसे तो मिटा देते हैं, ये बस हम आप लोगों को समझाने के लिए लिखे थे। देखिएगा, तो समय बराबर क्या होता है, समय बराबर दूरी बटा का चाल। दूरी कितना तय करेगी बताए, हाँ सिग्नल को पार करने के लिए दूरी कितना तय करेगी, जो रेलगाड़ी की लंबाई होगी वही, यानी कि आप सभी स्टूडेंट को अभी बताए थे सिग्नल इस टाइप से है, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, सिग्नल इस टाइप से है और ये रेलगाड़ी है, ये रेलगाड़ी है, इसी को पार करेगी ना, यानी कि अपनी ही लंबाई को, अब ये आगे जाएगी यहां तक, ठीक है, तो ये पार करेगी, तो दूरी कितना तय की, रेलगाड़ी की जो लंबाई है, ठीक है, वही दूरी तय करी, ठीक है। तो दूरी बराबर यहां पे क्या होगा, जो रेलगाड़ी की लंबाई, तो दूरी की जगह पे क्या होगा, 220 मीटर। ध्यान दीजिए 220 मीटर। चाल क्या है आप सब स्टूडेंट को पता है, सॉरी 200 मीटर है, दूरी कितना है, 200 मीटर है, चाल क्या है, 25 मीटर पर सेकेंड। देखिए आप लोगों को यूनिट क्या रखना है, सेम रखना है, मतलब मीटर प्रति सेकंड होगा किलोमीटर प्रति घंटा होगा, ठीक है? तो दूरी क्या है? रेलगाड़ी की जो लंबाई है वो दूरी है 200 मीटर। समय, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, समय बराबर दूरी बटा चाल, तो चाल को भी मीटर पर सेकंड में रखना है, तो 25 मीटर पर सेकंड चाल है, तो दूरी बटा का चाल ये 25 हो जाएगा। तो आंसर क्या होगा आप सब बताएँ। हाँ, समय कितना लगेगा? 25 वटे दो सौ, पच्चीस चौको सौ, पच्चीस चौको सौ, यानी पच्चीस वटे दो सौ, आंसर होगा आठ सेकेंड। हाँ, आंसर होगा क्या? आठ सेकेंड, यही आंसर होगा। आप लोगों का क्या आंसर आ रहा है बताएँ आप सब स्टूडेंट। हाँ, ये आप लोगों को पता होना चाहिए, चाल बराबर दूरी बटा समय, समय बराबर दूरी बटा चाल, दूरी बराबर चाल गुने समय, ये बेसिक है। हाँ, अभी तक तो आप लोगों को याद भी हो गया होगा। तो आप सभी स्टूडेंट देखिए, किलोमीटर प्रति घंटा को यहाँ पे क्या किए हैं, मीटर पर सेकंड में बदल लिए हैं। क्या किए हैं? मीटर पर सेकंड में बदल लिए हैं। एकदम बेसिक से समझा रहे हैं, उम्मीद कर रहे हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे बहुत अच्छे तरीके से। यहाँ पे लिख भी दिए समय बराबर दूरी बटा चाल, ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं थी। दूरी तो वही है जो रेलगाड़ी की लंबाई है 200 और ये 90 है 25, तो 200 बटा 25 डायरेक्ट आंसर 8 सेकंड देते, ठीक है। हाँ, समय है, समय है 8 सेकंड। समय कितना लगेगा? हाँ, पार करने में कितना समय लगेगा? 8 सेकंड। हाँ, 8 सेकंड सभी स्टूडेंट लिखेंगे। नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन आप सभी स्टूडेंट देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिएगा, दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन का आंसर आप लोग देंगे, देखते हैं कितने स्टूडेंट सॉल्व करते हैं, और जिनका आंसर आता है वो स्टूडेंट क्या करेंगे, अपना आंसर लिख के रखेंगे, देखिएगा। हाँ चलिए, ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करें तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से आप सभी स्टूडेंट देखें। क्वेश्चन है, 90 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलती हुई एक Train एक खंभे को 15 सेकंड में पार कर जाती है। Train की लंबाई ज्ञात करें, Train की लंबाई ज्ञात करें। Train की लंबाई का मतलब चली गई जो उसके द्वारा दूरी खंभे को पार करेगी तो वही होगी ना Train की लंबाई। तो आप सबको पता है, ध्यान दीजिएगा आप सब स्टूडेंट, अभी हम आप लोगों को बताए हैं, याद रखिएगा, चाल बराबर क्या होता है, चाल बराबर दूरी बटे समय। ध्यान दीजिए, बार बार लिख देते हैं ताकि आप लोगों को याद हो जाए। समय बराबर क्या होता है, समय बराबर दूरी बटा का चाल, दूरी बटा का, दूरी बटा का चाल, ध्यान दीजिएगा। और होता है दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुने समय। क्या होता है, चाल गुने समय। अब आप सबको पता है, ध्यान दीजिएगा, चाल गुने समय। जब इतना पता है तो कुछ करने की जरूरत नहीं है। देखिए समय क्या है, 15 सेकंड है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे गति क्या है, 90 किलोमीटर प्रति घंटा है। ये क्या है, ध्यान दीजिए आप सब स्टूडेंट, ये 90 किलोमीटर प्रति आवर है। अगर हमें इसे मीटर पर सेकंड में बदलना हो तो क्या करेंगे, 90 को गुना करेंगे पांच बटा अठारह से, तो क्या होगा, अठारह पच्चे नब्बे। ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, अठारह पच्चे नब्बे तो ये क्या हो जाएगा? पांच बचे पच्चीस मीटर पर सेकेंड। तो इसकी चाल मीटर पर सेकंड में क्या होगी? 25 मीटर पर सेकंड। अब आप सभी स्टूडेंट देखेंगे, आप लोगों को पता है Train की लंबाई पूछ रहा है, तो Train की लंबाई क्या होगी? Train की लंबाई क्या होगी? यहां पे देखिएगा एक खंभे को पार कर रही है, ये एक पोल है, ध्यान दीजिएगा, यहां पे आप सब स्टूडेंट देखेंगे एक पोल है, इसी को Train पार कर रही है। तो ये Train की जो लंबाई होगी, आप सब स्टूडेंट को पता होना चाहिए, जो Train की लंबाई होगी वो क्या होगी? ध्यान दीजिएगा, हाँ वही दूरी होगी। तो दूरी बराबर क्या है फॉर्मूले में? चाल गुने समय। दूरी बराबर क्या है? चाल गुने समय। हम लोगों से क्या पूछ रहे हैं? Train की लंबाई। Train की लंबाई का मतलब, Train की लंबाई का मतलब जो उसके द्वारा तय की गई दूरी है वही Train की लंबाई है। तो हम लिख सकते हैं यहां पे Train की लंबाई, ध्यान दीजिए आप सब स्टूडेंट, Train की, Train की लंबाई, आप सब स्टूडेंट देखेंगे Train की लंबाई या दूरी बराबर क्या होगा? चाल गुने समय। क्या होगा? चाल गुने समय। तो चाल क्या है आप सब स्टूडेंट को पता है, चाल मीटर पर सेकंड में क्या है? 25 मीटर पर सेकंड। कितना है? 25 मीटर पर सेकंड। समय क्या है? समय क्या है? 15 सेकंड। समय क्या है? 15 सेकंड। तो यहां पे आप सभी स्टूडेंट बताएं Train की लंबाई या दूरी क्या होगी, बताएं आप सभी स्टूडेंट। 25 गुने पंद्रह, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर का पांच हासिल सात, पंद्रह दुना के तीस सात सैंतीस, तीन सौ पचहत्तर मीटर, ये मीटर में होगा, ठीक है। हाँ ये आपका क्या होगा? आंसर होगा 375 मीटर। वेरी गुड। हाँ 25 गुने पंद्रह, तीन सौ पचहत्तर मीटर। वेरी गुड। जितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं 375 मीटर, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे कि ऐसे प्रश्नों को कैसे सॉल्व किया जा रहा है। दूरी पूछेगा तो चाल गुने समय, और आप सबको पता है, हाँ आप सबको पता है जो Train की लंबाई होगी वो क्या होगी? खंबे को पार करने में, ध्यान दीजिएगा, जो Train पार की है तो Train की जो लंबाई होगी वो जो चली गई दूरी है Train द्वारा वही तो होगी। हाँ यानी कि आप सभी को पता है दूरी जो होगी वो क्या होगी? अपनी लंबाई को ही तो पार करेगी खंबा, ठीक है। चलिए हाँ एकदम बेसिक से करा रहे हैं, उम्मीद कर रहे हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे, आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। इसमें कुछ करने की जरूरत ही नहीं। 90 किलोमीटर प्रति घंटा है, इसको मीटर पर सेकंड में बदले तो 25 मीटर पर सेकंड हो गया, ठीक है। अब देखिए आप सबको पता है Train की जो लंबाई होगी उसके द्वारा तय दूरी के बराबर होगी, वही तो होगी खंबे को पार करने की वाली जो दूरी है। तो दूरी बराबर चाल गुने समय, तो चाल क्या है? 25 मीटर पर सेकंड है, समय क्या है? 15 सेकंड ले रही है, क्वेश्चन में दिया गया है, तो 25 गुने 15 यानी कि 375 मीटर। तो इसमें बस ज्यादा करना कुछ नहीं था, ये किलोमीटर प्रति घंटा में है तो इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट किए, बस आंसर आ गया।
हाँ एकदम सही, बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है। अच्छा चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला आप सभी स्टूडेंट क्वेश्चन देखेंगे, question number three. Question number three देखिएगा, क्वेश्चन नंबर थ्री काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से आप सभी स्टूडेंट देखेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करें, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आप सभी स्टूडेंट ध्यान से देखेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन है, 400 मीटर लंबी Train 300 मीटर लंबे पुल या प्लेटफॉर्म को 70 सेकंड में पार करती है, तो Train की गति है, Train की गति, गति मतलब चाल, क्या होता है? हाँ गति, ध्यान दीजिए, गति या बोले चाल, क्या होता है? गति या चाल, चाल बराबर दूरी बटा समय, क्या होता है? चाल बराबर दूरी बटा समय, ध्यान दीजिए। तो ये दूरी, अब आप लोगों को थोड़ा सा यहां पे समझना है, यहां पे जो दूरी होगा वो क्या होगा। देखिए 400 मीटर लंबी Train है, ध्यान दीजिएगा आप सब स्टूडेंट सीखेंगे और समझेंगे। आप सभी स्टूडेंट देखिए, यहां पे एक है प्लेटफॉर्म, क्या है? ये एक प्लेटफॉर्म है, हाँ ये एक प्लेटफॉर्म है। आप सब स्टूडेंट देखिए ऐसे कर देते हैं, हाँ ये एक प्लेटफॉर्म है, ये एक प्लेटफॉर्म है, ध्यान दीजिएगा, ये एक प्लेटफॉर्म है, हाँ ये एक प्लेटफॉर्म है। जो प्लेटफॉर्म है या पुल मान लीजिए है, ये कितना मीटर है? 300 मीटर है और 400 मीटर लंबी Train है। और जो Train है दोस्तों ध्यान दीजिए वो कितनी लंबी है, वो 400 मीटर है, ध्यान दीजिए कितनी है, 400 मीटर है। आप सभी स्टूडेंट देखेंगे 400 मीटर ये है। तो इसके द्वारा जो तय दूरी होगी क्या होगी, एक तो Train अपनी लंबाई को पार करेगी, ध्यान दीजिएगा Train क्या होगी, प्लेटफॉर्म को पार करेगी 300 मीटर। उसके बाद से Train का ये जो पहला सिरा है वो क्या होगा, आखिरी सिरा जब इसको पार करेगा, यानी कहने का मतलब है ये आखिरी सिरा जो पार करेगा यानी ये 400 मीटर। आप सभी स्टूडेंट देखिए 400 मीटर ये, 300 मीटर ये, यानी जो दूरी तय करेगी, आप सभी स्टूडेंट देखिए ऐसे Train चल रही है, Train है इस प्रकार से चल रही है, तो ये जब चलेगी, ध्यान दीजिएगा, जब ये चलेगी तो ये क्या होगी, इसको पार करेगी, इसको पार करेगी तो दूरी कितना, प्लेटफॉर्म की लंबाई प्लस Train की अपनी लंबाई, ये इतना दूरी तय करेगी। समझ रहे हैं आप सब स्टूडेंट? तो दूरी में क्या होगा, दोनों जुड़ता है, क्या होगा इसमें, दोनों जुड़ेगा, यानी कि जो टोटल डिस्टेंस उसके द्वारा तय होगा वो क्या होगा, अपना लंबाई तो पार करेगी ही और प्लेटफॉर्म को, प्लेटफॉर्म को पार कर रही है प्लस अपना भी पार कर रही है, यानी दूरी बराबर क्या होगा, टोटल जो डिस्टेंस होगा, ध्यान दीजिएगा, हाँ टोटल जो दूरी होगा वो क्या होगा, आप सभी स्टूडेंट को पता है, दूरी बराबर क्या होगा, Train की लंबाई प्लस पुल या प्लेटफॉर्म की लंबाई, मतलब 400 प्लस 300 बराबर क्या होगा, 700 मीटर। क्या होगा, 700 मीटर होगा। क्या होगा, 700 मीटर होगा। इतना तो समझ रहे हैं आप सभी स्टूडेंट। और आप सबको पता है चाल बराबर या गति बराबर क्या होता है, चाल बराबर क्या होता है, चाल बराबर होता है दूरी बटा का समय। क्या होता है, चाल बराबर दूरी बटा का समय। तो दूरी क्या है, दूरी क्या है, 700 है, समय क्या लग रहा है? 70 सेकेंड का लग रहा है। आप सबको पता है ये जो क्या है दूरी, ये मीटर में है और समय सेकंड में है, तो मीटर पर सेकंड होता है, ये आप सबको पता है। तो चाल क्या हो जाएगा? 70 दहा में 700। क्या होगा? आप सभी स्टूडेंट को पता है जो चाल होगा वो होगा 10 मीटर पर सेकेंड। क्या होगा? 10 मीटर पर सेकेंड। हाँ हाँ, 10 मीटर पर सेकेंड, वेरी गुड, बहुत अच्छे, एकदम सही। कुछ प्रश्न में है नहीं। देखिए दूरी में क्या होगा, Train अपनी लंबाई तो पार करेगी ही और साथ में प्लेटफॉर्म की जो लंबाई है, तो दूरी टोटल जो डिस्टेंस होगा Train की लंबाई प्लस प्लेटफॉर्म या पुल की लंबाई, ठीक है, उसको करेंगे। हाँ सही है, एकदम सही है, जितने स्टूडेंट 10 मीटर पर सेकंड दे। अब देखिए क्वेश्चन तो ये सिंपल है, Train की गति अगर पूछे, Train की गति, यहां पे देखिएगा Train की गति किलोमीटर प्रति आवर में बताएं। हाँ, Train की गति किलोमीटर प्रति घंटा में बताएं, तो आंसर क्या होगा आप सब स्टूडेंट बताएं तो। हाँ, Train की गति किलोमीटर प्रति घंटा में क्या होगा या बताएं। हाँ बताएं आप सब स्टूडेंट क्या होगा। हाँ बताएं एक बार आंसर आप लोग दे। ये तो मीटर पर सेकंड में आ गया, Train की गति है किलोमीटर प्रति घंटा में बताएं। हाँ, Train की गति किलोमीटर प्रति घंटा में बताएं, किलोमीटर में क्या होगा बताएं। हाँ वेरी गुड, बहुत अच्छे, कुछ स्टूडेंट बता रहे हैं। देखिए आप सबको पता है ये 10 मीटर पर सेकंड है, जब हम इसको किलोमीटर प्रति आवर में बदलेंगे तो ये 10 गुने क्या होगा, मीटर पर सेकंड। ध्यान दीजिएगा, मीटर पर सेकंड किलोमीटर पर आवर में बदलने के लिए क्या करते हैं, 18 बटा का 5 से गुना करेंगे, तो 5 दुना के 10, 18 दुना के क्या हो जाएगा, 36 किलोमीटर पर आवर। ये आपका आंसर हो जाएगा। अगर आप लोगों से पूछे, हाँ वेरी गुड, बहुत अच्छे, जितने स्टूडेंट बोल रहे हैं 36 किलोमीटर पर आवर एकदम सही है। उम्मीद करते हैं आप सब स्टूडेंट समझ गए हैं। ये मीटर पर सेकंड में है तो किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए क्या करेंगे, 18 बटा पांच से गुना करेंगे, तो 10 गुने 18 बटा पांच, पांच दुना के 10 और 18 दुना के 36, 36 kilometre per hour. Very good, सभी स्टूडेंट सही है, जितने स्टूडेंट 36 किलोमीटर पर आवर आंसर दे रहे हैं। चले नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आप सभी स्टूडेंट, अगला क्वेश्चन देखेंगे क्वेश्चन नंबर 4। ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, सभी स्टूडेंट सही है, उम्मीद कर रहे हैं समझ रहे हैं। देखिए मन लगा के पढ़िए, खूब अच्छे से पढ़िए, डेली क्लास को ज्वाइन करिए और कोशिश करिए ज्यादा से ज्यादा समय आप लोगों का पढ़ाई में लगे, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन आप लोग देखेंगे, अगला क्वेश्चन देखेंगे क्वेश्चन नंबर 4। ध्यान दीजिएगा आप सभी student, question number 4, question number 4 देखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 4 की बात बोले, ध्यान दीजिएगा, तो ये जो क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हाँ यहाँ पे देखेंगे, अच्छे से समझेंगे आप सभी स्टूडेंट। छाछठ किलोमीटर प्रति घंटा की गति से 410 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को एक रेलगाड़ी 30 सेकंड में पार करती है, गाड़ी की लंबाई कितनी है? गाड़ी की लंबाई कितनी है ये पूछ रहे हैं। तो आप सभी स्टूडेंट पहले क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा, छाछठ किलोमीटर प्रति घंटा है। क्या है, आप सभी स्टूडेंट को पता है, यहाँ पे छाछठ किलोमीटर प्रति घंटा है। इसको हमें क्या करना है, मीटर पर सेकंड में बदलना है। तो छाछठ गुने पांच बटा का अठारह, ये मीटर पर सेकंड में होगा। आप इसको और छोटा करिए, ध्यान दीजिएगा, छह त्रि अठारह और छह से ग्यारह छके छाछठ, आगे होगा ग्यारह पचे पचपन, ध्यान दीजिएगा पचपन बटा का तीन मीटर पर सेकंड। बहुत से स्टूडेंट क्या करते हैं, दशमलव में कन्वर्ट करने लगते हैं, दशमलव में नहीं करना है। मीटर पर सेकंड में क्या हुआ, पचपन बटा का पचपन बटा का तीन मीटर पर सेकंड। और आप सबको पता है कि चाल बराबर क्या होता है, चाल बराबर होता है दूरी बटा का समय, दूरी बटा का समय। और समय बराबर क्या होता है, समय बराबर क्या होता है, आप सभी को पता है। समय जब इधर जाएगा तो चाल नीचे आ जाएगा, यानी दूरी बटा का दूरी बटा का चाल, और दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुने समय। ये आप सबको अब याद तो हो ही गया होगा, चाल गुने समय, ठीक है, इतना आप लोगों को पता है। हम लोगों से पूछ क्या रहे, Train की लंबाई, Train की लंबाई मतलब दूरी, Train की लंबाई मतलब दूरी, और दूरी में क्या है, दो दूरी है। दूरी में क्या है, ध्यान दीजिएगा, 410 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म भी है, आप सबको पता है, हाँ 410 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म भी है। और उसके बाद से यहां पे देखिए, देखिए तो दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुने समय। दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुने समय, आप सबको पता है, ध्यान दीजिएगा। दूरी बराबर, दूरी बराबर, ये जो दूरी है इसमें क्या है, प्लेटफॉर्म की लंबाई प्लस Train की लंबाई, ठीक है, ये आपको पता है। तो दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुने समय। अब देखिए चाल क्या है, देखिए मीटर पर सेकेंड में पचपन बटा तीन मीटर पर सेकेंड, समय क्या है तीस सेकेंड है। तो यहां पे देखिए पचपन बटा का तीन मीटर पर सेकेंड और समय है तीस, तो तीन दहा में तीस। दूरी कितनी तय की, ध्यान दीजिएगा, पचपन गुने दस पांच सौ, ध्यान दीजिएगा पांच सौ पचास मीटर, पांच सौ पचास मीटर, ठीक है, 550 मीटर। हम लोगों से पूछ रहे हैं गाड़ी की लंबाई यानी कि Train की लंबाई, इस दूरी में क्या है आप सभी स्टूडेंट को पता होना चाहिए। ये जो दूरी है इसमें क्या है, ध्यान दीजिएगा, Train प्लस प्लेटफॉर्म क्या है, हाँ Train यानी गाड़ी कह सकते हैं, प्लस क्या है प्लेटफॉर्म, ध्यान दीजिए आप सभी student, platform, train plus platform. तो आप सबको पता है कि प्लेटफॉर्म की जो लंबाई है वो 410 है। प्लेटफॉर्म की लंबाई क्या है, ध्यान दीजिए आप सब स्टूडेंट देखेंगे, Train, ध्यान दीजिए Train प्लस प्लेटफॉर्म की लंबाई 410 बराबर 550 मीटर है। तो Train की जो लंबाई होगी क्या होगी? Train की जो लंबाई होगी वो होगी 550, 410 इधर आएगा तो माइनस का 410, तो जो Train की लंबाई या गाड़ी की जो लंबाई होगी वो क्या हो जाएगा? 140 मीटर। क्या हो जाएगा? 140 मीटर। आप लोगों का क्या आंसर आ रहा है? आप लोगों का क्या आंसर आ रहा है बताएँ। वेरी गुड, कुछ करने की ज्यादा जरूरत नहीं है, यहाँ पे बस समझाने के लिए लिख दिए हैं, इतना लिखने की भी जरूरत नहीं है। बस आपको करना क्या है, दूरी बराबर चाल गुने समय। तो आप सबको पिछले ही क्वेश्चन में पता था, जो दूरी होगा वो प्लेटफॉर्म और प्लस Train, ये आपको पता है। तो ये जो 550 मीटर आया है इसमें प्लेटफॉर्म भी है Train भी है, तो 410 बस घटाना है 550 में, तो 140 मीटर Train की जो लंबाई होगी 140 मीटर हो जाएगा। आप सभी स्टूडेंट समझ गए? तो गाड़ी की लंबाई पूछ रहा है, मीटर पर सेकंड में आंसर नहीं, स्पीड नहीं बोल रहा है, स्पीड तो यहाँ पे आया है पचपन बटा का तीन मीटर पर सेकंड, ठीक है। तो इसको दशमलव में भी कन्वर्ट नहीं करना है। आप सबको देख रहा है यहाँ पे ये पचपन बटा का तीन, तीन से डायरेक्ट कट गया तीस, तो पचपन दहा में 550 मीटर दूरी हो गई। तो 550 मीटर दूरी तय की, जिसमें क्या था 410 मीटर का प्लेटफॉर्म भी था, तो 410 बस माइनस करेंगे, आंसर आएगा 140। हाँ एकदम बेसिक से सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं, अच्छी बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, अगला क्वेश्चन देखें, समझ में आ रहा है? समझने का प्रयास करिए, कहीं पे कोई भी आप लोगों को डाउट रहता है पूछ सकते हैं, आप हमें इन्स्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं, इन्स्टाग्राम पे SSC maker सर्च करके फॉलो कर लीजिए। तो देखिए इन सब फॉर्मूला का यूज लग रहा है कि नहीं, यहाँ पे हम लोग क्या लगाए, दूरी बराबर चाल गुने समय, दूरी बराबर चाल गुने समय, ये फॉर्मूला लगाए। बस आपको ये फॉर्मूला याद रहेगा तो आप सारे याद हो जाएँगे। देखिए आप सबको बस ये फॉर्मूला याद होना चाहिए, चाल बराबर दूरी बटा समय, अगर समय इधर आ रहा है तो चाल इधर जाएगा, तो समय बराबर दूरी बटा चाल। जब देखिए दूरी इधर है तो समय इधर है तो ये चाल आएगा तो गुना में, तो दूरी बराबर चाल गुने समय, ठीक है। हाँ बस यही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, चाल बराबर दूरी बटा समय, और याद हो गया होगा आप लोगों को सब, समय बराबर दूरी बटा चाल, दूरी बराबर चाल गुने समय, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, अगला क्वेश्चन आप लोग देखेंगे question number five. Question number five देखिएगा, आप सब स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, क्योंकि क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें तो ये जो क्वेश्चन है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप सब स्टूडेंट इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे और आप सब स्टूडेंट समझने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन है 110 मीटर लंबी Train 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जा रही है, यदि कोई व्यक्ति Train की विपरीत दिशा में 6 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ रहा हो तो बताए कि Train उस व्यक्ति को कितनी देर में पार कर जाएगी या कितनी समय में पार कर जाएगी। देर मतलब समय, ठीक है, ये चीज। अब आप लोग देखेंगे यहाँ पे क्या है, 110 मीटर लंबी Train है, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट 110 मीटर लंबी Train है, जिसकी चाल क्या है? 60 किलोमीटर प्रति घंटा जा रही है। यदि कोई व्यक्ति विपरीत दिशा में, मतलब ये Train है, Train है, इसका क्या है, ध्यान दीजिए, इसका जो चाल है वो 60 किलोमीटर प्रति आवर है। और विपरीत दिशा मतलब समान दिशा एक होता है, एक होता है विपरीत दिशा, समझ रहे हैं ना आप सब स्टूडेंट। विपरीत दिशा मतलब इस दिशा में, आप सब स्टूडेंट को पता होना चाहिए, इस दिशा में एक व्यक्ति आ रहा है, उसकी क्या चाल है, उसकी जो चाल है वो है छह किलोमीटर पर आवर, छह किलोमीटर पर आवर की चाल से ये इधर आ रहा है। ध्यान दीजिएगा आप सब स्टूडेंट, कह रहा है यहाँ पे, कह रहा है छह किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ रहा है, तो बताएँ Train उस व्यक्ति को कितनी देर में पार कर जाएगी। तो यहाँ पे आएगा आपका सापेक्ष चाल, क्योंकि इसकी स्पीड 60 किलोमीटर प्रति घंटा है और इसकी स्पीड 6 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो सापेक्ष चाल, रिलेटिव स्पीड आप सबको बताए हैं पिछले क्लास में, ठीक है। तो सापेक्ष चाल क्या होगा बताएँ आप सब स्टूडेंट। सापेक्ष चाल आप सब स्टूडेंट लिखेंगे, सापेक्ष चाल, सापेक्ष चाल क्या होगा, जब विपरीत दिशा में आए, दोनों एक तरफ ऐसे गुजर रही हो तो सापेक्ष चाल क्या होता है, जुड़ जाता है। दोनों एक ही दिशा में चल रही हो तो सापेक्ष चाल क्या होता है, उनका अंतर होता है, घट जाता है। समझ रहे हैं ना आप सब स्टूडेंट। तो यहाँ पे सापेक्ष चाल होगा 60 प्लस छह यानी कि छियासठ, छियासठ किलोमीटर पर आवर। तो अगर हम छियासठ को मीटर पर सेकंड में बदले तो क्या होगा, आप सब स्टूडेंट बताएँ। देखिए Train की जो लंबाई है वो मीटर में है, तो अगर हम किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में बदल रहे हैं तो छियासठ गुने पांच बटा का अठारह मीटर पर सेकंड होगा। ये क्या होगा, मीटर पर सेकंड। इसको छोटा करिए, छह त्रि अठारह और छह से ग्यारह, यानी कि ये हो जाएगा पचपन बटा का, पचपन बटा का तीन मीटर पर सेकंड। यहाँ पे आप सबको पता है ये किलोमीटर प्रति घंटा में है, यहाँ पे हम मीटर पर सेकंड में बदल लिए, मीटर पर सेकंड में बदल लिए। यहाँ कह रहे हैं उस व्यक्ति को कितने समय में पार कर लेगी, तो आप सबको पता है चाल बराबर दूरी बटा समय, समय बराबर दूरी बटा चाल। हाँ, व्यक्ति को पार कर रही है तो व्यक्ति की दूरी कुछ नहीं, व्यक्ति खंबा पोल टेलीफोन लाइन सिग्नल नगड़ होता है, ठीक है। तो आप सबको पता है कितने समय में पार कर लेगी, तो समय बराबर क्या होगा, समय बराबर, समय बराबर होता है दूरी बटा का चाल। क्या होता है, दूरी बटा का चाल, ये आपको पता है। चाल बराबर दूरी बटा समय, समय बराबर दूरी बटा चाल और दूरी बराबर चाल गुने समय, ये तो आपको पता है। तो हम लोगों से समय पूछ रहा है, तो दूरी पार करने का मतलब क्या हुआ, जो Train की लंबाई है, तो Train कितनी लंबाई है, 110 मीटर है। क्या है, 110 बटा का चाल, इसका क्या है, चाल है पचपन बटा का तीन। क्या है, आप सब स्टूडेंट देखेंगे पचपन बटा का तीन, तो पचपन बटा का तीन इसको कैसे सॉल्व करेंगे, ये तीन भाग में है, इधर आएगा, या आप इसको पलट सकते हैं गुना में करने के लिए। तो ज्यादा कुछ नहीं करना है, 110 बटा का क्या होगा? पचपन, और ये तीन ऊपर चला जाएगा, गुने तीन, ऐसे हो जाएगा। इतना तो आप सभी स्टूडेंट समझ ही रहे होंगे, भाग वाले को गुना में करने के लिए पलट देते हैं तो तीन बटा का पचपन कर सकते हैं, ऐसे, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे पचपन दूना के 110 और दो तिहाई क्या होगा? छह। आंसर क्या होगा? छह सेकंड, छह सेकंड। आप लोगों का क्या आंसर आ रहा है बताएं तो? हाँ, समय कितना लगेगा? छह सेकंड। आप लोगों का क्या आंसर आ रहा है फटाफट आप सभी स्टूडेंट बताएं। हाँ, आंसर आ रहा है छह सेकंड, वेरी गुड, बहुत अच्छे। जितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं छह सेकंड। यहां पे देखिए सापेक्ष चाल आया है, ध्यान दीजिए सापेक्ष चाल, आप सबको पता है ना सापेक्ष चाल। हाँ, पिछली क्लास में हम आप लोगों को बताए थे सापेक्ष चाल। अगर एक Train इधर से आ रही है, दूसरी Train इधर से आ रही है, या एक आदमी इधर से जा रहा है, Train इधर से जा रही है, मतलब कहने का मतलब है विपरीत दिशा में, मतलब एक दूसरे के तरफ, ठीक है, तो सापेक्ष चाल जुड़ता है। अब दोनों एक ही दिशा में चले, कहने का मतलब है Train भी इधर चल रही है, व्यक्ति भी इधर चल रहा है, तो इसमें क्या होता है एक्स डिफरेंस वाई, दोनों का अंतर होता है। और जब ऐसे आए, दोनों एक दूसरे के तरफ आए, इसकी एक्स है और इसकी वाई है, तो सापेक्ष चाल एक्स प्लस वाई जुड़ जाता है, यह आप सबको पता है, ठीक है। हाँ, पीछे वाली क्लास में कराए हैं, ठीक है, तो अगर नहीं पीछे वाली क्लास की है तो जरूर करिए। हाँ, एकदम सही, जितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं छह सेकंड एकदम सही है। चले, हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, उम्मीद करते हैं समझ रहे हैं। देखिए Train के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए हम बहुत ही आसान तरीके से बता रहे हैं सब, बहुत ही बेसिक तरीका, और पूरा लिख भी दे रहे हैं कि समय बराबर दूरी बटा चाल, दूरी क्या होगा जो Train की लंबाई है, ठीक है, और चाल आप सब यहाँ पे सापेक्ष चाल निकाले, सापेक्ष चाल क्योंकि यहाँ पे दो स्पीड है तो हम सापेक्ष चाल निकाले, तो सापेक्ष चाल आया छाछठ किलोमीटर पर घंटा, ठीक है। तो हम इसको क्या किए, मीटर पर सेकंड में बदले, तो छाछठ गुने पांच बटा अठारह, पांच बटा अठारह से क्यों गुना किए, क्योंकि मीटर पर सेकंड में हमें कन्वर्ट करना है, तो इससे आया पचपन बटा का तीन मीटर पर सेकंड। तो आपको पता है समय बराबर दूरी बटा चाल, तो 110 बटा का पचपन बटा का तीन, तो 110 गुने तीन बटा का पचपन, पचपन गुना के एक सौ दस, दो तीन छह, छह सेकंड, एकदम सही, बहुत अच्छे। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोग देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, question number six, question number six देखेंगे और ध्यान से आप सभी स्टूडेंट देखेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Question number six most important question है, आप सभी स्टूडेंट इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन है 150 मीटर लंबी Train जिस दिशा में चल रही है उसके विपरीत दिशा में एक व्यक्ति 5 मीटर पर सेकंड की दर से दौड़ता हुआ आ रहा है, जिसे Train 5 सेकंड में पार कर जाती है। Train की चाल किलोमीटर प्रति घंटा में कितनी है? हाँ, किलोमीटर प्रति घंटा में कितनी होगी ये बताना है। तो इस क्वेश्चन को देखेंगे तो आपको लगेगा कि आधा अधूरा टाइप का है, लेकिन अगर ध्यान से आप देखेंगे तो आप लोगों को समझने में आएगा, ठीक है, समझ में आप लोगों को पूरा आएगा, बहुत ही अच्छे तरीके से आएगा, बस आप लोग समझेंगे तो। आप सबको पता है चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। ध्यान दीजिएगा आप सब स्टूडेंट, सीखेंगे तो समझ में आप लोगों को आएगा। देखिए दूरी क्या है, 150 मीटर, कितने सेकंड में पार कर रही है? पांच सेकंड में पार कर रही है। ध्यान दीजिएगा आप सब स्टूडेंट, पहले देखिए चाल बराबर, यहां पे जो चाल आ रहा है वो सापेक्ष चाल है। ये क्या है? सापेक्ष चाल है, क्योंकि पांच सेकंड में क्या हो रहा है, एक व्यक्ति जो है, ध्यान दीजिएगा, एक व्यक्ति की जो चाल है वो क्या है, पांच मीटर पर सेकंड है, और Train की भी कुछ चाल है, ये चीज समझना है। तो चाल बराबर क्या होता है? चाल बराबर दूरी बटा समय, चाल बराबर दूरी बटा समय। ध्यान दीजिएगा, तो चाल बराबर दूरी बटा समय, दूरी क्या है 150 मीटर, हाँ, और समय कितना ले रही है पांच सेकंड, ये आपको पता है। तो ये क्या आ गया चाल दोस्तों, पांच तिहाई पंद्रह यानी कि तीस, ये आ गया मीटर, ध्यान दीजिएगा तीस मीटर पर सेकंड, क्या आया तीस मीटर पर सेकंड। अब आप लोगों को थोड़ा सा समझना है, अब आप लोगों को थोड़ा सा समझना है, ये चाल आया, ये चाल नहीं है, एक्चुअल देखा जाए तो सापेक्ष चाल है। क्यों क्यों सापेक्ष चाल है? क्योंकि व्यक्ति जो है वो पांच मीटर पर सेकंड की रफ्तार से दौड़ रहा है और व्यक्ति की भी ध्यान दीजिए और Train की भी कोई चाल है, ठीक है। दो चाल जुड़ता है तो क्या होता है, सापेक्ष चाल होता है, आप सबको पता है। और ये एक विपरीत दिशा में आ रही है तो यहां पे इसको हम लिख सकते हैं सापेक्ष चाल, इसको लिख सकते हैं, इसमें कोई आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। हाँ, सापेक्ष चाल बराबर दूरी बटा समय, ठीक है। हाँ, इतना समझ में आया। अब देखिए सापेक्ष चाल में क्या होता है, सापेक्ष चाल में मतलब व्यक्ति की चाल, ध्यान दीजिएगा, व्यक्ति की चाल और Train की चाल दोनों जुड़ा है, क्योंकि ध्यान दीजिए उसके विपरीत दिशा में एक व्यक्ति चल रहा है, ठीक है, व्यक्ति भी दर से दौड़ रहा है। तो यहां पे क्या होगा, इस जो सापेक्ष चाल है यहां पे आप सबको पता होना चाहिए, इसमें व्यक्ति भी है और Train भी है। क्या है, ध्यान दीजिए, व्यक्ति भी है और कौन है, प्लस Train भी है, व्यक्ति प्लस Train दोनों की चाल जुड़ी हुई है, ये चीज पता है। और व्यक्ति का दिया हुआ है पांच मीटर पर सेकेंड, पांच मीटर पर सेकेंड, हाँ पांच मीटर पर सेकेंड, और प्लस ध्यान दीजिएगा Train, प्लस क्या है Train, और बराबर क्या है तीस मीटर पर सेकेंड। इतना समझ रहे हैं? तो Train का क्या होगा, Train का क्या होगा बताएं आप सब स्टूडेंट। तो व्यक्ति का इसमें से माइनस हो जाएगा, क्योंकि x प्लस वाई बराबर अगर थर्टी है, x प्लस वाई बराबर थर्टी है तो y बराबर क्या होगा, x दिया हुआ है पांच मीटर, तो क्या होगा घट जाएगा। तो Train का क्या हो जाएगा, सिर्फ Train का जो चाल होगा वो होगा तीस माइनस पांच यानी कि पच्चीस मीटर पर सेकेंड, पच्चीस मीटर पर सेकेंड Train की चाल होगी, किलोमीटर प्रति घंटा में बताना है, ध्यान दीजिएगा। Train पर ध्यान दीजिएगा, तो ये Train आप सब स्टूडेंट यहां पे देखिए एक बार और लिखते हैं, हाँ Train की ध्यान दीजिएगा, Train की जो चाल है वो क्या है पच्चीस।
मीटर पर सेकंड 25 मीटर पर सेकंड। हम लोगों से पूछ क्या रहे Train की चाल किलोमीटर प्रति घंटा में क्या होगी? कुछ नहीं करना है, किलोमीटर प्रति घंटा में बताना है ना हम लोगों को, किलोमीटर, कुछ नहीं करना है। 25 गुने 18 बटा का पांच, 18 बटा का पांच से गुना करने में क्या आता है, किलोमीटर प्रति घंटा में आता है। तो पांच पचे पच्चीस और ये हो जाएगा अठारह बचे नब्बे, नब्बे किलोमीटर पर आवर, और ये हो जाएगा आंसर। हाँ वेरी गुड, बहुत अच्छे, एकदम सही। जितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा एकदम सही है। यहां पे समझ में आया चाल में क्या है, ये सापेक्ष चाल है। सापेक्ष चाल क्यों है? क्योंकि इसमें Train की भी स्पीड है और व्यक्ति की भी स्पीड है, ठीक है। हाँ, क्योंकि 150 मीटर लंबी Train है, ध्यान दीजिएगा, और ध्यान दीजिए, और जिस दिशा में चल रही है उसके विपरीत दिशा में एक व्यक्ति 5 मीटर पर सेकंड की दर से यानी कि स्पीड से दौड़ता हुआ आ रहा है, जिसे Train 5 सेकंड में पार कर जाती है, व्यक्ति को पार करती है, तो उसके द्वारा जो चली गई दूरी होगी वो Train की लंबाई होगी। हाँ, व्यक्ति को, पोल को, खंभा को, सिग्नल को, उसमें क्या होता है, दूरी उसको नगण्य माना जाता है, ठीक है, हाँ, ना के बराबर, ठीक है। तो यहाँ पे जो दूरी होगी Train की लंबाई हो जाएगी, और समय क्या ले रही है, पांच सेकंड ले रही है, तो सापेक्ष चाल क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, दूरी बटा समय मतलब 30 मीटर पर सेकंड। तो व्यक्ति प्लस Train है, तो व्यक्ति का दिया हुआ है पांच, तो Train का हो जाएगा 25, ठीक है। हाँ, जब 25 हो गया तो इसको आप किलोमीटर प्रति घंटा में बदलिए तो 90 किलोमीटर पर आवर। वेरी गुड, बहुत अच्छे, एकदम सही। उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट समझ गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन आप लोग देखेंगे question number seven. Question number seven देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से आप सभी स्टूडेंट देखेंगे। Question number seven, question number seven की बात करें तो ये जो क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देंगे। क्वेश्चन है, दो रेलगाड़ियां जिनकी लंबाई क्रमशः 150 मीटर और 180 मीटर है, समानांतर, ध्यान दीजिएगा समांतर, समांतर मतलब बराबर, ट्रैक पर विपरीत दिशा में चल रही हैं। विपरीत दिशा समझ रहे हैं ना, अभी बताएं। यदि उनकी गति क्रमशः 50 किलोमीटर प्रति घंटा और अंठावन किलोमीटर प्रति घंटा हो तो कितने समय में वे एक दूसरे को पार करेंगी? हाँ, यहां पे देखिए, पहले तो आप लाएंगे सापेक्ष चाल। अब देखिए दो रेलगाड़ियां हैं, उनकी लंबाई दिया हुआ है 150 मीटर और 180 मीटर, तो आप सबको पता है सापेक्ष चाल क्या होगा। हाँ, सापेक्ष चाल, सापेक्ष चाल क्या होता है? सापेक्ष चाल होगा, देखिए दोनों समांतर ट्रैक पर विपरीत दिशा में चल रही है। विपरीत दिशा मतलब एक इधर से जा रही है, एक इधर से आ रही है। तो यहां पे क्या होगा, इसकी एक्स स्पीड है तो ये और इसकी वाई की स्पीड है, तो एक्स प्लस वाई हो जाता है, जुड़ जाता है, ये आप सबको पता है, ठीक है। जब आप सबको ये पता है तो सापेक्ष चाल क्या हो जाएगा, एक की 50 किलोमीटर पर आवर है, दूसरा क्या है हाँ दूसरा क्या है? अंठावन किलोमीटर पर आवर। तो ये जुड़ेगा तो क्या हो जाएगा? 108 किलोमीटर पर आवर। तो अगर हम इसको मीटर पर सेकंड में बदल ले तो क्या हो जाएगा? 108 गुने पांच बटा का अठारह। किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए क्या करते हैं? आप सबको पता है, पांच बटा अठारह से गुना करते हैं, ठीक है। अठारह छक्के एक सौ आठ और छह पच्चे तीस, यानी क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा तीस मीटर पर सेकंड। क्या हो जाएगा? तीस मीटर पर सेकंड। चाल क्या होगा? तीस मीटर पर सेकंड। अब आप लोग देखेंगे, अब यहां पे आप लोगों को समझना है, हम लोगों से पूछ क्या रहा है, वो एक ध्यान दीजिए, तो कितने समय में एक दूसरे को पार करेंगी? समय बराबर दूरी बटा चाल। क्या होता है? ध्यान दीजिए आप सब स्टूडेंट, समय बराबर, समय बराबर, ध्यान दीजिएगा, समय, समय बराबर क्या होता है? दूरी बटा का चाल, दूरी बटा का चाल। अब दूरी में क्या होगा? दूरी में देखिए, एक पहली Train दूसरी Train, तो पहली Train ध्यान दीजिए यहां पे देखेंगे, ये पहली Train है, ये दूसरी Train है, तो दूरी में क्या होगा? एक दूसरे को पार करेंगी तो मतलब दोनों की दूरी क्या होगी? आपस में जुड़ जाएगा, समझ रहे हैं ना? ध्यान दीजिए, तो दूरी में क्या होगा? दोनों Train की लंबाई जुड़ जाएगा, मतलब 150 प्लस 180, ठीक है। हाँ, ये मीटर में है, इसीलिए समय को मीटर, समय को यहाँ पे चाल को क्या किए? मीटर पर सेकंड में बदले, ठीक है। तो चाल क्या है? 30 मीटर पर सेकंड, तो बटा का होगा ये 30, तो यहाँ पे हो जाएगा 150 और 180 जोड़ेंगे तो ध्यान दीजिएगा क्या हो जाएगा, हाँ आठ पांच तेरह हो जाएगा, तेरह का तीन और दो एक तीन, ध्यान दीजिएगा 330 बटा का 30, तो ये क्या हो जाएगा? जीरो से जीरो कटेगा और तीन से ग्यारह, तो ये आएगा 11 सेकेंड। क्या आंसर आएगा? 11 सेकेंड। आप लोगों का क्या आंसर आ रहा है? थोड़ा सा आप लोग भी बताते रहिए। 11 सेकेंड, वेरी गुड, बहुत अच्छे, शानदार। जितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं 11 सेकेंड, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे इस क्वेश्चन को। हाँ, सभी स्टूडेंट समझ गए हैं, 11 सेकेंड आंसर आया, एकदम सही है आप सभी स्टूडेंट। 11 सेकेंड, 11 सेकेंड, 11 सेकेंड, वेरी गुड, बहुत अच्छे। हाँ, तो कितने समय में एक दूसरे को पार करेंगी? 11 सेकंड। यहां पे दूरी समझ में आया ना? दूरी हम आप लोगों को क्या बताएं, जब प्लेटफॉर्म होगा, Train होगी तो दोनों की दूरी जुड़ेगा, जब Train Train है तो दोनों की दूरी जुड़ेगा। जब मनुष्य यानी कि व्यक्ति और क्या हो, खंबा, पोल, हाँ सिग्नल ऐसे हो, तो वहां पे सिर्फ Train की लंबाई को दूरी माना जाता है। क्यों माना जाता है? क्योंकि ये मान लीजिए पतला सा खंबा है तो इसकी दूरी क्या करेंगे, इसकी दूरी नगण्य माना जाता है, ठीक है। ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए अगर बोल दे पुल है, इसकी लंबाई दिया है तो दूरी में जुड़ेगा, ये आप सबको पता है। अगर आप लोग इतना कर ले रहे हैं तो आप लोग बहुत अच्छे हैं। बस आप लोगों की जरूरत क्या है, आप अपने तरफ से एकदम ईमानदार रहिए और प्रैक्टिस करने की आप लोगों को जरूरत है, ठीक है। तो क्या करने की जरूरत है? प्रैक्टिस करने की जरूरत है। डेली आप लोग क्लास को ज्वाइन करिए और सारे क्वेश्चन की क्या करिए, प्रैक्टिस करिए, मन लगा के पढ़िए। और कहीं पे आप लोगों को किसी भी क्वेश्चन में या किसी प्रकार की डाउट हो रह जाता है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। बाद में भी आप हमें इन्स्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। इन्स्टाग्राम पे SSC maker सर्च करके आप सभी स्टूडेंट फॉलो कर लीजिए, जुड़ जाइए, ठीक है। सभी स्टूडेंट जुड़े रहेंगे। कहीं पे भी किसी भी चैप्टर में कोई समस्या आती है तो आप हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। और आपके घर में छोटे भाई बहन दोस्त जो भी हैं उन्हें भी बोलिए, वो भी क्लास को ज्वाइन करें। और आप सभी स्टूडेंट SSC maker ऐप को एक बार अपडेट जरूर कर लीजिएगा ताकि आप लोगों को कोई समस्या हो रही हो तो समस्या दूर हो जाएंगी। और ऐप पे जाके आप सभी स्टूडेंट फाइव स्टार की रेटिंग और बेहतरीन रिव्यू आप लोग जरूर दीजिए। तो टेलीग्राम से भी आप लोग जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम से अगर आप लोग नहीं जुड़े हैं तो हाँ, टेलीग्राम से भी आप सभी स्टूडेंट जुड़ जाएंगे। टेलीग्राम पे SSC maker सर्च करके ज्वाइन कर लीजिएगा, टेलीग्राम से वो जुड़े रहिए। और यूट्यूब पे जो आपकी क्लास चल रही है वो समय से चल रही है, उसे भी आप लोग ज्वाइन करिए, ठीक है। तो आज की क्लास को दोस्तों हम यहीं तक रोकते हैं। नेक्स्ट क्लास में इसके आगे के प्रश्न हम देखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में इसके आगे के प्रश्न देखेंगे। और आप सभी स्टूडेंट क्या करेंगे, ध्यान देंगे, जो भी आज क्लास में हम क्वेश्चन कराए हैं, जो भी आज की क्लास में हम क्वेश्चन कराए हैं, उसे आप लोग अगली क्लास में रिवीजन और उसका प्रैक्टिस करके आएंगे। रिवीजन मतलब देख लेंगे कैसे पढ़ाए हैं, ठीक है। प्रैक्टिस कहने का मतलब है कि अपने आप से रफ पे प्रैक्टिस करेंगे, सिर्फ प्रश्न को आंसर आपको ढक लेना है, प्रश्न को देखना है और अपने आप से सॉल्व करना है। और ये देखना है कि आप लोग सॉल्व कर पा रहे हैं कि नहीं। जब आप ज्यादा से ज्यादा बार प्रैक्टिस करेंगे तो आप लोगों को क्या होगा, तरीका पता हो जाएगा, सोचने समझने की आपके अंदर क्षमता विकसित होगी और प्रश्नों को बहुत ही अच्छे तरीके से करेंगे, ठीक है। तो आप सभी स्टूडेंट मन लगा के पढ़िए, खूब अच्छे से पढ़िए और डेली क्लास को ज्वाइन करिए। कहीं पे कोई दिक्कत आती है तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे, ठीक है। तो आज की क्लास को यहीं तक रोकते हैं, मिलते हैं दोस्तों अगली क्लास में। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC maker की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट, एक बार कमेंट करके बताएं तो वॉइस क्लियर है, आवाज स्पष्ट है कि नहीं। आप सभी को good evening, good evening, good evening. जल्दी से आप सभी स्टूडेंट जुड़ जाइए, कॉपी पेन लेके बैठेंगे और आप सभी स्टूडेंट नोट भी करेंगे। आज आप लोगों की दोस्तों क्लास में हाँ Train के क्वेश्चन कराने वाले हैं। Train से रिलेटेड जो क्वेश्चन होते हैं, पहले क्लास में हम आप लोगों को कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट और कुछ बेसिक क्वेश्चन करा चुके हैं। आज आप लोगों की जो ये Train यानी कि रेलगाड़ी के जो प्रश्न हम करा रहे हैं, ये क्लास नंबर टू है। आप सभी स्टूडेंट ध्यान देंगे, क्लास नंबर टू है। पहला क्लास अगर अभी तक आप लोग नहीं देखे हैं तो उसे आप लोग जरूर देख लीजिएगा। और हम आप लोगों को बता दें, जितनी भी क्लासेस पीछे चली हैं उनका आप सभी स्टूडेंट रिवीजन और प्रैक्टिस जरूर करिए। चलिए आप सभी को गुड इवनिंग। जल्दी से आप सभी स्टूडेंट जुड़ जाइए, कॉपी पेन लेके बैठेंगे, नोट भी करेंगे और सारे प्रश्नों को अच्छे से सॉल्व भी करना है, ठीक है। चलिए आज की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, ठीक है। हाँ, डेली क्लास को ज्वाइन करिए, मन लगा के पढ़िए और सीखिए। कहीं पे कोई दिक्कत हो रही है तो आप हमें हाँ, कहीं पे अगर प्रॉब्लम हो रही है समझने में या सीखने में या किसी क्वेश्चन में डाउट रह जा रहा है, अगर आप नहीं पूछ पा रहे तो आप हमें इन्स्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। इन्स्टाग्राम पे SSC maker सर्च करके फॉलो कर लीजिए और आप सभी स्टूडेंट जुड़ जाइए। हाँ, वहां पे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है सभी स्टूडेंट। चलिए तो आज की क्लास को हम आगे कंटिन्यू करेंगे और आप सभी स्टूडेंट, हाँ आप सभी स्टूडेंट क्वेश्चन का जवाब देंगे। उम्मीद करते हैं जो भी पीछे वाली क्लास चली है उसका आप सभी स्टूडेंट रिवीजन और प्रैक्टिस करके आए होंगे। चलिए चलिए, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, सभी स्टूडेंट जुड़ गए हैं, अच्छी बात है। चलिए क्लास नंबर ये क्या है, टू है। रेलगाड़ी, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, Train यानी कि रेलगाड़ी, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। चलिए क्वेश्चन देखेंगे आप सभी स्टूडेंट, क्वेश्चन देखेंगे, देखिएगा क्वेश्चन नंबर एट, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, सभी स्टूडेंट ध्यान से देखेंगे, नोट जरूर करेंगे। ये क्वेश्चन नंबर एट है, हम आप लोगों को बता दें क्वेश्चन नंबर वन से लेके सेवन तक पिछली क्लास में हम करा चुके हैं और उम्मीद करते हैं उसका आप सभी स्टूडेंट रिवीजन और प्रैक्टिस करके आए होंगे, ठीक है। अब ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर एट और ये जो क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे। क्वेश्चन है 200 मीटर और 150 मीटर लंबी दो ट्रेनें क्रमशः 40 किलोमीटर प्रति घंटा और 45 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से समानांतर पटरिया पर, ध्यान दीजिएगा समानांतर पटरिया पर चल रही है। यदि वे समान दिशा में चल रही हैं तो वे एक दूसरे को कितने समय में पार करेंगी। ध्यान दीजिएगा, हाँ पिछली क्लास में हम लोग देखे थे, पिछली क्लास में देखे थे एक दूसरे के विपरीत चल रही है, मतलब एक दूसरे के तरफ आ रही है, तो सापेक्ष चाल कैसे निकालते थे, रिलेटिव स्पीड कैसे निकालते थे, दोनों को जोड़ के। यहां पे क्या हो रहा है, दो ट्रेनें हैं दोस्तों, 200 मीटर और 150 मीटर लंबी, ध्यान दीजिएगा, क्रमशः 40 किलोमीटर प्रति घंटा और 45 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, यहां पे लिखा है समानांतर पटरिया। समानांतर पटरिया मतलब एक समान पटरिया, मतलब समान कहने का मतलब है ये पटरिया हो गई, ये पटरिया हो गई, दो पटरी हो गई, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, ये दो पटरियां हो गई, सभी स्टूडेंट देखेंगे इस पे Train चल रही है, एक ही दिशा में चल रही है। क्या चल रही है, एक ही दिशा में चल रही है, समानांतर चल रही है, ध्यान दीजिएगा। मतलब वो देखिए यहां पे लिख रहा है समानांतर पटरिया पे वे समान दिशा में चल रही है। कि, किस दिशा में, समान दिशा में चल रही है, तो वे एक दूसरे को कितने समय में पार करेगी। तो समान दिशा में जब चल रही है तो सापेक्ष चाल क्या होगा, दोनों का डिफरेंस, अंतर, यानी कि x माइनस वाई। आप सभी स्टूडेंट को पता है। तो देखिए यहां से पहले आप सभी स्टूडेंट निकालेंगे क्या, सापेक्ष चाल। क्या निकालेंगे, सापेक्ष चाल। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे तो सापेक्ष चाल क्या होगा, एक 40 किलोमीटर प्रति घंटा है, एक 45 किलोमीटर प्रति घंटा है। तो जो बड़ा वाला है 45, उसमें से छोटा वाला संख्या घटाएंगे, 45 में से 40 जा तो क्या होगा, 5 किलोमीटर पर आवर। जो सापेक्ष चाल होगा वो 5 किलोमीटर पर आवर होगा। किलोमीटर में Train की जो लंबाई है, ध्यान दीजिएगा वो मीटर में, तो इसको भी ध्यान दीजिए, चाल को मीटर पर सेकंड में बदलेंगे। तो मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए क्या करेंगे? पांच को पांच बटा अठारह से गुना करेंगे। पांच में क्या करेंगे? पांच बटा अठारह से गुना करेंगे तो ये क्या होगा? मीटर पर सेकंड, यानी कि पांच पचे पच्चीस बटा का अठारह मीटर पर सेकंड। जो सापेक्ष चाल मीटर में होगा, हाँ मीटर पर सेकंड में होगा, वो होगा 25 बटा का 18 मीटर पर सेकंड। हम लोगों को बताना है कि एक दूसरे को कितने समय में पार करेंगी। चाल बराबर दूरी बटा समय, समय बराबर दूरी बटा चाल, ये आप सबको पता है। ध्यान दीजिए, ये आप सबको पता है। समय बराबर, समय बराबर क्या होता है? दूरी बटा का चाल। कितनी दूरी है और किस चाल से चल रही है, यही है। देखिए दूरी क्या है यहाँ पे, जो Train की लंबाई है। Train की लंबाई एक 200 मीटर है, एक क्या है 150 है। सभी स्टूडेंट देखेंगे तो दूरी है 200 प्लस 150 और बटा का चाल जो है इनका, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, चाल क्या है मीटर पर सेकंड में, क्योंकि ये दूरी है वो मीटर में है, तो ये 25 बटा का 18 क्या है, 25 बटा का 18, ये मीटर पर सेकंड में है। जब इसको आप सॉल्व करेंगे 200 और 150 मिलके क्या होगा 350, और ये 18 ऊपर चला जाएगा और 25 नीचे रहेगा, गुने 18 और बटा का 25, ठीक है। इतना तो आप सभी स्टूडेंट जानते ही होंगे। देखिए 25 चौको 100 और 12 बार में जाएगा, 12 दो 14, 14 बार में चला जाएगा, या आप ऐसे भी कर सकते हैं, ध्यान दीजिएगा। देखिए 25 एकम 25 और ध्यान दीजिए 25 एकम 25 और यहाँ पे आपका क्या बचा, ध्यान दीजिए 10 बचा, 100 होगा, 25 चौको 100, 14, 14 गुने 18 जब आप करेंगे, ध्यान दीजिएगा, तो 18 चौक बहत्तर का 2 हासिल 7, 18 कम 18, 18 7 25, तो क्या हो जाएगा बताएं आप सभी स्टूडेंट। हाँ ध्यान दीजिए 18 चौक बहत्तर, बहत्तर का 2 और ये 25, ध्यान दीजिएगा, हाँ क्या हो जाएगा दो सौ बावन सेकेंड। क्या होगा दो सौ बावन, दो सौ बावन सेकेंड। जो समय लगेगा वो कितना लगेगा दो सौ बावन सेकेंड। क्या आंसर आ रहा है आप लोगों का बताएं, दो सौ बावन सेकेंड, वेरी गुड, सभी स्टूडेंट सही है, जितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं दो सौ बावन सेकेंड, वेरी गुड। हाँ समझ में आ गया। यहाँ पे समय बताना है, दो सौ बावन मीटर भी कुछ स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं, मीटर नहीं होगा, समय पूछ रहा है तो समय सेकंड में होता है, समय मीटर में नहीं होता है या किलोमीटर में नहीं होता है। समय सेकंड में बताइए, घंटा में बताइए, मिनट में बताइए, ठीक है। हाँ चलिए, तो आंसर होगा दो सौ बावन सेकंड। अगर आप चाहें दो सौ बावन को ध्यान दीजिए 60 से भाग करके मिनट में भी दे सकते हैं, तो 60 से भाग करेंगे तो 6 चौको 24, 240 यानी 4 मिनट 12 सेकंड। आप इसको ऐसे भी बोल सकते हैं, या 4 मिनट, कितना, 4 मिनट बारह सेकंड, चार मिनट बारह सेकंड भी आंसर दे सकते हैं इसको, चाहे तो चार मिनट बारह सेकंड भी दे सकते हैं। ये दो सौ बावन सेकंड, वेरी गुड, एकदम सही है सभी स्टूडेंट, जितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं। उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। समानांतर पटरिया पे समान दिशा में चलेंगी तो जो सापेक्ष चाल होगा वो क्या होता है, घट जाता है जब एक ही दिशा में चल रही तो। विपरीत दिशा में जब चलेंगी, हाँ मतलब एक दूसरे के तरफ चल रही है, ये इस दिशा में जा रही है, ये इस दिशा में, इसे बोलेंगे विपरीत दिशा, तो इसमें क्या होता है, सापेक्ष चाल जुड़ जाता है, ये आप सबको पता है। चले नेक्स्ट देखेंगे, अगला क्वेश्चन आप सभी स्टूडेंट देखेंगे, क्वेश्चन नंबर नाइन देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर नाइन अच्छे से देखेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें तो ये जो क्वेश्चन है, ये जो क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से आप सभी स्टूडेंट इस क्वेश्चन को देखेंगे। देखिए क्वेश्चन है, 100 मीटर लंबी रेलगाड़ी चौवन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है, वह अपने आगे 36 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही रेलगाड़ी में बैठे व्यक्ति को कितने समय में पार कर लेगी। ध्यान दीजिएगा, हाँ यहां पे इस क्वेश्चन को आप लोग समझेंगे। 100 मीटर लंबी रेलगाड़ी है, चौवन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है, वह अपने आगे 36 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही रेलगाड़ी में बैठे, जो आगे रेलगाड़ी चल रही है उसकी जो स्पीड है वो कितना क्या है, 36 किलोमीटर प्रति घंटा है। उसमें एक व्यक्ति बैठा है, उसको कितने समय में पार करेगी। व्यक्ति को पार करने का मतलब समझ रहे हैं आप सब स्टूडेंट, हाँ हाँ, व्यक्ति को कितने पार कर लेगी, सेम क्वेश्चन है। पहले तो आपको यहां पे सापेक्ष चाल निकालना है। कहने का मतलब है यहां पे आप सभी स्टूडेंट पहले समझिएगा, यहां पे आप सभी स्टूडेंट समझिए, 100 मीटर लंबी रेलगाड़ी है, व्यक्ति को पार करने का मतलब रेलगाड़ी को अपनी दूरी तय करना, जो दूरी होगी वो 100 मीटर ही होगा। हाँ, रेलगाड़ी जो पार करेगी वही होगा, ठीक है। तो यहां पे आप सभी स्टूडेंट देखेंगे सापेक्ष चाल क्या होगा। अभी यहां पे थोड़ा सा पहले समझिए, एक रेलगाड़ी है, ये क्या चल रहा है, चौवन किलोमीटर, चौवन किलोमीटर पर आवर, पर आवर, ठीक है। दूसरी रेलगाड़ी चल रही है, ध्यान दीजिएगा, जो दूसरी रेलगाड़ी है वो क्या चल रहा है, 36 किलोमीटर पर आवर। ध्यान दीजिए, एक ही दिशा में चल रही है क्योंकि इसके आगे ये चल रही है और इसकी जो लंबाई है 100 मीटर है और चाल दोनों का दिया हुआ है, तो क्या निकालेंगे, सापेक्ष चाल। जब एक ही दिशा में चल रही हो तो सापेक्ष चाल क्या होगा, घट जाएगा। सापेक्ष चाल क्या होगा, घट जाएगा। ये आप सबको पता है, तो आप सभी स्टूडेंट बताएं सापेक्ष चाल क्या होगा। ध्यान दीजिए, सापेक्ष चाल यानी कि जो रिलेटिव स्पीड होगा वो क्या होगा, सापेक्ष चाल होगा, ध्यान दीजिए चौवन माइनस छत्तीस, ध्यान दीजिए चौवन माइनस छत्तीस, तो ये होगा अठारह किलोमीटर पर आवर। तो इसको अगर हम मीटर पर सेकेंड में बदले तो 18 गुने पांच बटा अठारह, ये क्या होगा, मीटर पर सेकेंड। तो जब आप इसको मीटर पर सेकेंड में बदले तो 18 से 18 कटेगा, ये क्या होगा, 5 मीटर पर सेकेंड। मीटर पर सेकेंड में क्या होगा, इसकी चाल 5 मीटर पर सेकेंड ये होगा। आप सबको पता है, हम लोगों से पूछ रहे हैं व्यक्ति को कितने समय में पार कर लेगी, समय बराबर दूरी बटा चाल, ये आप सबको पता है। ध्यान दीजिए, फॉर्मूला आप सबको अब याद हो गया होगा।
समय बराबर समय बराबर क्या होता है? दूरी बटा का चाल। समय बराबर क्या होता है? दूरी बटा का चाल। कह सकते हैं आप सभी को ये फॉर्मूला याद होना चाहिए। चाल बराबर क्या होता है? दूरी बटा का समय। और समय बराबर क्या होता है? ध्यान दीजिए आप सभी स्टूडेंट, समय बराबर क्या होता है? दूरी बटा का चाल, दूरी बटा का चाल। और, और दूरी बराबर क्या होता है? चाल गुने समय। ये आप सबको अब याद हो गया होगा, हम उम्मीद करते हैं। चाल गुने समय, ठीक है, ये आप सबको पता है। तो समय बराबर दूरी बटा चाल, दूरी मतलब Train अपनी लंबाई को पार करेगी, वही दूरी होगी, यानी Train की लंबाई 100 मीटर, ठीक है। दूरी क्या होगा? 100 मीटर होगा। इसका सापेक्ष चाल, चाल क्या है बताएं आप सभी स्टूडेंट, 100 मीटर ही पार करना है, जो चाल है वो सापेक्ष जो चाल है वो 5 मीटर पर सेकंड है, तो 5 से भाग करेंगे तो आंसर क्या आएगा आप सभी स्टूडेंट का? 5 से कटेगा, 5 दूना के 10, यानी कि 20 सेकंड। क्या होगा? 20, 20 सेकंड, हाँ 20 सेकंड। क्या आंसर आ रहा है आप लोगों का बताएं। वेरी गुड, जितने स्टूडेंट 20 सेकंड आंसर दे रहे हैं आप सब स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ 20 सेकंड, ये आपका क्या होगा आंसर होगा। ये बेसिक, हाँ बेसिक फॉर्मूला है, याद होना चाहिए। हाँ दूरी बराबर स्पीड इनटू टाइम, ठीक है। हाँ समझ में आ रहा है, यानी सब कुछ समझ में आ गया, सबका आंसर 20 सेकंड आ रहा है। वेरी गुड, एकदम सही है आप सब स्टूडेंट, एकदम सही है। देखिए इसको याद कैसे, चाल बराबर दूरी बटा समय याद है तो समय जब इधर आएगा तो चाल नीचे जाएगा, जब देखिए दूरी बोल रहा है तो चाल है तो इधर आ जाएगा तो चाल गुने समय हो जाएगा, इसी से एक ही फॉर्मूले से होता है। सर 18 कैसे आया? आपको पहला क्लास लगता है आप नहीं देखें, इससे पहले हम आप लोगों को टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस पढ़ाए हैं, उसमें भी बताए हैं आप लोगों को कि किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए पांच बटा अठारह से गुना किया जाता है, और मीटर पर सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए क्या किया जाता है, अठारह बटा पांच से गुना किया जाता है, ठीक है। हाँ ये आप सबको पता है, ठीक है, बेसिक है, सबको पता है। यहाँ पे क्या होगा, सापेक्ष जो चाल होगा, देखिए दोनों एक ही दिशा में चल रही हैं, जब एक ही दिशा में चल रही तो सापेक्ष चाल क्या होता है, घटता है। जब दोस्तों ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, एक Train इधर से आ रही है, एक Train इधर से आ रही है, इस तरह से, तो यहाँ पे सापेक्ष चाल जुड़ता है। आप लोग देखे होंगे Train में बैठिएगा आप सभी स्टूडेंट, Train में आप कभी बैठे होंगे, बैठे तो वैसे सभी लोग होंगे, देखिए जब आप Train में बैठे होंगे तो खिड़की तक के तरफ से देखेंगे, जब आपकी Train चल रही है 40 की स्पीड से और उधर से एक Train आ रही है 60 की स्पीड से, उस टाइम पे आप देखेंगे तो दोनों का जो बीच में स्पीड होगा, वो जो स्पीड होगा, समझ रहे हैं, हाँ जो स्पीड होगा वो बहुत तेज आपको दिखेगा, मतलब वो 100 की स्पीड हो जा रही है। जब आप 40 के रफ्तार में चल रहे हैं, बगल से ही एक 60 की रफ्तार से चल रही है, तो जो आगे वाली जो Train 60 की चल रही है वो आपको बहुत धीरा नजर आएगी, मतलब लगेगा कि वो 20 की स्पीड में ही चल रही है, समझ रहे हैं। हाँ ये सब क्या है आप देखेंगे तो आपको पता लगेगा, ठीक है। हाँ देखेंगे कि बगल में वाली Train क्या है कि बहुत धीरे है, लेकिन वही दूसरी खिड़की से देखेंगे तो लगेगा कि आपकी Train तेज है, वो, वो भी तेज ही है। हाँ।
समझ में आया? ये चीजें आप लोगों ने देखा भी होगा। हाँ चलिए आगे चले, नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ चले। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ रहे हैं बहुत अच्छे तरीके से। चलिए आगे क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10 देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन को आप सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे क्योंकि ये जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को आप सभी स्टूडेंट ध्यान से देखेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। देखिए ये जो क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें दोस्तों हम तीन क्वेश्चन शामिल किए हैं, पहला, दूसरा, तीसरा। आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो उसमें आपसे एक ही कोई क्वेश्चन पूछेगा। यहाँ पे तीन क्वेश्चन इसलिए शामिल किए हैं ताकि एक ही क्वेश्चन से हम तीनों क्वेश्चन को बता सके कि आप लोग कुछ भी पूछे तो कैसे आंसर देंगे। ठीक है, हाँ मेरा प्रयास रहता है कि आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा सिखा सके। चलिए, और आप लोगों को भी पता है यहाँ पे जो भी क्लासेस चल रही है एकदम बेसिक से चल रही है, जीरो लेवल से चल रही है और चैप्टर बाय चैप्टर चल रही है। हाँ कुछ स्टूडेंट बोल रहे हैं हम Train में कभी नहीं बैठे, नहीं बैठे हैं, नौकरी लगेगी तो बैठेंगे। चलिए तो पढ़ाई करिए Train में बैठने के लिए। चलिए मजाक करते हैं। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है दो स्थान ए तथा बी के मध्य 700 किलोमीटर की दूरी है। स्टेशन ए से बी की ओर सुबह छह बजे छह बजे एक Train 40 किलोमीटर प्रति घंटा से तथा दूसरी Train स्टेशन बी से ए की ओर 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से सुबह 6 बजे अपनी यात्रा आरंभ करती है। ज्ञात कीजिए, ज्ञात क्या कीजिए, दोनों Train देखिएगा, दोनों Train कितने बजे एक दूसरे से मिलेंगी। सेकंड क्वेश्चन है स्थान ए से कितने किलोमीटर की दूरी पर दोनों एक दूसरे से मिलेगी, स्थान बी से कितने किलोमीटर दूरी पर दोनों Train एक दूसरे से मिलेंगी। स्थान ए और बी का मतलब क्या है, ए से जब चल रही है तो उसकी चाल क्या है 40, बी से जो चल रही है वो क्या है, उसकी चाल है 60। और यहां पे आप पहले निकालेंगे क्या, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, आप देखिए आप क्या करेंगे, पहले निकालेंगे यहां पे देखिए कितने बजे मिलेंगी, 700 किलोमीटर है तो आप निकालेंगे सापेक्ष चाल। पहले तो यहां से थोड़ा सा हम आप लोगों को फिगर से समझाएंगे ताकि आप सब स्टूडेंट अच्छे से समझ सके। देखिए ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। देखिए दो स्थान ए और बी के मध्य 700 किलोमीटर की दूरी है, यहां पे, यहां से ध्यान दीजिए, यहां पे कौन है, स्थान ए, यहां पे है स्थान बी, और इसके मध्य ध्यान दीजिएगा आप सब स्टूडेंट, इसके मध्य जो दूरी है वो 700 किलोमीटर है। कितना है, 700 किलोमीटर। ध्यान दीजिएगा, कह रहा है ए से बी की ओर सुबह 6 बजे Train, ध्यान दीजिएगा ए से बी के तरफ एक Train चल रही है, कितने बजे चल रही है, ध्यान दीजिएगा 6 एम पे, 6 बजे, सुबह 6 बजे चल रही है। कितने किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है, ये चल रही है 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। ठीक है, फिर कह रहा है दूसरी Train स्टेशन बी से स्टेशन बी से, ध्यान दीजिएगा, बी से ए की ओर आ रही है, किस रफ्तार से? 60 किलोमीटर, ध्यान दीजिए 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है, ठीक है। हाँ, कुछ स्टूडेंट आंसर भी दे रहे हैं, बहुत अच्छा है। देखिए 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है। कितने बजे चल रही है? सुबह 6 बजे ही चल रही है, यानी कि 6 एम से, सुबह 6 बजे से इधर भी, सुबह 6 बजे से इधर भी, मतलब दोनों एक ही टाइम से चली है, एक इधर से चली है, एक इधर से चली है, ठीक है। अब आप सबको पता हो गया कि दोनों ट्रेनें क्या है, एक इधर से आ रही है, एक इधर से आ रही है, ठीक है। तो ये इसका मतलब क्या है? सापेक्ष जो चाल होगा वो जुड़ेगा। क्या होगा? सापेक्ष चाल। आप सभी स्टूडेंट को पता है, यहां पे लिख दे, ध्यान दीजिएगा, यहां पे हम लिख देते हैं सापेक्ष चाल, ध्यान दीजिए सापेक्ष चाल। सभी स्टूडेंट को पता है जो सापेक्ष चाल होगा वो क्या होगा, जो सापेक्ष चाल होगा, सापेक्ष चाल वो क्या हो जाएगा? सभी स्टूडेंट देखेंगे, यहां से 40 किलोमीटर प्रति घंटा, यहां से 60, तो 40 प्लस 60 ये क्या हो जाएगा? 100 किलोमीटर प्रति घंटा। क्या होगा? 100 किलोमीटर प्रति घंटा। अब देखिए दूरी यहां पे क्या है? किलोमीटर में है, आप सभी को पता है। देखिएगा यहां पे किलोमीटर में है, चाल भी किलोमीटर में है, तो मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट इसको आप लोग करने की कोशिश ना करिएगा। जब दूरी मीटर में होता तो हम इसको मीटर पर सेकंड में बदलते। कुछ स्टूडेंट बदल भी रहे हैं, बदलने की कोशिश ना करिए। अब देखिए यहां पे देखेंगे, आप सबको पता है, ध्यान दीजिए, पहला प्रश्न हम लोगों से पूछ रहा है, दोनों ट्रेनें कितने बजे एक दूसरे से मिलेंगी, कितने बजे एक दूसरे से मिलेंगी? तो आप सबको पता है, ध्यान दीजिए कितने बजे मिलेंगी, तो चाल बराबर दूरी बटा समय, समय बराबर दूरी बटा चाल। तो ध्यान दीजिएगा, पहला क्वेश्चन ध्यान दीजिए आप सब स्टूडेंट, पूछा है कितने बजे मिलेंगी, मतलब समय। समय बराबर क्या होता है? समय बराबर क्या होता है? दूरी बटा चाल, दूरी बटा का चाल। तो दूरी क्या है? 700 किलोमीटर। चाल क्या है? 100 किलोमीटर पर आवर चल रही है, तो 100 से 700 कटेगा कितनी बार में? 7, यानी कि 7 घंटे। ध्यान दीजिए 7 घंटे बाद मिलेंगी, 7 घंटे बाद मिलेंगी। और ये पूछ रहा है कि कितने बजे, ध्यान दीजिए दोनों ट्रेनें कितने बजे पूछ रहा है, तो कितने बजे का मतलब सुबह में 6 बजे से चली है इधर से और इधर से भी चल रही है 6 बजे से, तो 7 घंटे बाद मतलब ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट इसको देखिएगा, 6 बजे, सभी स्टूडेंट देखिए 6 बजे प्लस 7 घंटा, 6 बजे प्लस 7 घंटा मतलब सात छह तेरह बजे हो जाएगा, मतलब क्या होगा 1 बजे। कितने बजे? 1 पीएम। हाँ, मिलने का जो टाइम होगा होगा 1 पीएम, हाँ सॉरी 1 पीएम, ये आपका क्या होगा? आंसर होगा। पहले का जो आंसर होगा वो होगा 1 पीएम। वेरी गुड। कितने बजे मिलेंगी? तो इसका आंसर होगा 1 पीएम।
हाँ दोपहर के एक बजे, क्योंकि सात घंटा लग रहा है तो छह बजे चली है, इधर से भी देखेंगे और इधर से भी देखेंगे, समझ रहे हैं? तो एक पीएम पर मिलेंगी। वेरी गुड, सभी स्टूडेंट सही है। हाँ कितने घंटे बाद मिलेंगी अगर ये पूछा होता तो सात घंटे बाद, ठीक है। अब चलिए सेकंड तरफ आएंगे, सेकंड देखिएगा आप सभी स्टूडेंट सेकंड देखेंगे। सेकंड हम लोगों से पूछा है स्थान ए से कितने किलोमीटर की दूरी पर एक दूसरे से मिलेंगी। हाँ दूरी बराबर क्या होता है? चाल गुने समय। आप सबको पता है कि दूरी बराबर, दूरी बराबर क्या होता है? चाल गुने समय। दूरी बराबर क्या होता है? चाल गुने समय। तो अब देखिए हम लोगों से क्या पूछ रहा है, यहां पे देखिएगा, यहां पे आप लोगों को देखना है स्थान ए से, तो स्थान ए से ये जो Train चली है उसकी चाल क्या है? 40 किलोमीटर प्रति घंटा। कितना है? स्थान ए से जो चल रही है तो उसकी चाल लेना है, ना कि आप सभी स्टूडेंट सापेक्ष चाल लेंगे। ध्यान दीजिएगा, सापेक्ष चाल लेंगे तो 700 किलोमीटर आ जाएगा, वो आंसर नहीं होगा। देखिए तो यहां पे स्थान ए से जो Train चल रही है वो क्या चल रही है? 40 किलोमीटर पर आवर। ये 40 किलोमीटर पर आवर है ये, और समय कितना लग रहा है मिलने में? 7 घंटा। तो 40 गुने 7 यानी कि चार सत्ते अट्ठाईस, दो सौ अस्सी किलोमीटर की दूरी पर। ये आंसर होगा आपका क्वेश्चन नंबर दूसरे का, ठीक है, क्वेश्चन नंबर दूसरे का, समझ गए? क्वेश्चन नंबर दूसरे। अब देखिए क्वेश्चन नंबर हम लोगों से तीसरा पूछ रहे हैं, स्थान बी से कितने किलोमीटर की दूरी पर दोनों ट्रेनें मिलेंगी? स्थान बी से, बी के तरफ से जो आ रही है, बी के तरफ से उसकी चाल क्या है? 60 किलोमीटर प्रति घंटा। देखिए तीसरा क्वेश्चन पूछा है, क्या तीसरा? तो तीसरा में भी दूरी बराबर क्या होगा? दूरी बराबर, दूरी बराबर चाल गुने समय। क्या होगा? चाल गुने समय। सभी स्टूडेंट देखेंगे तो इधर से जो चाल है, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, इधर से जो बी के तरफ से चाल है वो 60 किलोमीटर पर आवर है। क्या है? 60 किलोमीटर पर आवर। समय कितना लग रहा है बताइएगा? 7 घंटा, क्योंकि आप सबको पता है समय जो लग रहा है वो 7 घंटा। कैसे? क्योंकि 700 किलोमीटर है, सापेक्ष चाल 100 है, तो 7 घंटा, तो सात छक्के बयालीस या छह सत्ते बयालीस, तो होगा 420 किलोमीटर। हाँ, चार सौ, चार सौ बीस किलोमीटर, ठीक है, ये होगा आपका आंसर, ठीक है। बताएं समझ में आया? तीनों क्वेश्चन के आंसर समझ में आए? वेरी गुड। आप चाहें तो जोड़ भी सकते हैं 420 और 280, चार दो छह, अस्सी बीस सौ, यानी 700 किलोमीटर हो जाएगा। समझ में आ रहा है कि नहीं बताएं आप सभी स्टूडेंट? एकदम सही, जितने स्टूडेंट 1 पीएम 280 किलोमीटर, 420 किलोमीटर, एकदम सही है आप सभी स्टूडेंट। तीनों क्वेश्चन के आंसर आपके आ गए, ठीक है, तीनों क्वेश्चन के आंसर आ गए। समझ में आया कि नहीं बताएं आप सभी स्टूडेंट? तीनों क्वेश्चन के आंसर आ चुके हैं, तीनों क्वेश्चन के आंसर देखिए, पहला, दूसरा, तीसरा, ठीक है, तीनों क्वेश्चन के आंसर देखिएगा। पहला आया 1 पीएम, मिलने का जो समय होगा होगा 1 पीएम। ये कह रहा है पहला ए से कितनी दूरी पर, तो इसका आया 280 किलोमीटर, 280 किलोमीटर। और ये आया कितना, 420, 420 किलोमीटर। कैसे आया आप सभी को पता है, ठीक है। चलिए एकदम सही है, जितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं आप सभी स्टूडेंट सही है। समझ में आया? तो बस आपको करना क्या था, सापेक्ष चाल निकालना था। बस सापेक्ष चाल निकाले तो समय क्या होता है, दूरी बटा चाल, यानी कि सात घंटा समय लगेगा दोनों ट्रेनों को मिलने में। तो कितने बजे मिलेंगी, सुबह के छह बजे चल रही हैं। सुबह के जब छह बजे चल रही हैं तो सात घंटा जोड़ेंगे तो सात छह तेरह, तेरह का मतलब बारह, एक तेरह एक बजे पीएम। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से आप सभी स्टूडेंट देखेंगे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह आप सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे और समझने का आप सभी स्टूडेंट प्रयास करेंगे इसको। हाँ, इस क्वेश्चन को अच्छे से आप सभी स्टूडेंट देखेंगे और अच्छे से समझने का प्रयास करेंगे। देखिएगा काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन है, क्वेश्चन है दो समान लंबाई की ट्रेनें, दो समान लंबाई की ट्रेनें बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा और 108 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही हैं। क्या दोनों की चाल दिया हुआ है, एक का बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा और एक का दिया है 108 किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, अब देखिए कह रहा है यदि वे एक ही दिशा में चल रही हो तो एक दूसरे को पार करने में 50 सेकंड का समय लेती हैं। प्रत्येक train की लंबाई कितनी है, प्रत्येक train की लंबाई कितनी है। पहले क्वेश्चन का आंसर आप सभी स्टूडेंट देखिएगा कैसे देना है, समझेंगे। दो ट्रेनें हैं, आप सभी स्टूडेंट देखिए, train, दो ट्रेनें हैं और समान लंबाई है। चाल क्या है, बहत्तर किलोमीटर पर आवर, ध्यान दीजिएगा। और कह रहा है एक ही दिशा में चल रही हैं, एक ही दिशा में चल रही हैं और एक की जो train है उसकी जो चाल है वो है 108 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, एक ही दिशा में चल रही हैं तो यहां पे जो सापेक्ष चाल होगा, ध्यान दीजिए आप सभी स्टूडेंट, जो सापेक्ष चाल होगा, सापेक्ष चाल आप सभी स्टूडेंट बताएं, सापेक्ष चाल क्या होगा। सापेक्ष चाल जब एक ही दिशा में जो चल रही है तो क्या होता है, घट जाता है। मतलब 108 माइनस बहत्तर, तो बहत्तर में 108 में से बहत्तर घटाएंगे तो क्या होगा, 36, आठ में से दो जा, या अठारह चौक बहत्तर, अठारह पच्चीस नब्बे, अठारह छह एक सौ आठ होता है ना, तो अठारह दूना छत्तीस, समझ रहे हैं, छत्तीस होगा, या घटा सकते हैं, आठ में से दो जा छह, दस में से सात जा तीन, छत्तीस, छत्तीस किलोमीटर पर आवर। क्या होगा, छत्तीस किलोमीटर पर आवर। समझ में आया? देखिए तो ये किलोमीटर प्रति घंटा में, तो मीटर पर सेकंड में बदलेंगे तो छत्तीस गुने पांच बटा 18 मीटर पर सेकंड। ये मीटर पर सेकंड में होगा तो आप देखेंगे 18 दूना के 36 और दो पच्चे दस, क्या होगा? 10 मीटर पर सेकंड। क्या होगा? 10 मीटर पर सेकंड। अब यहाँ पे कह रहा है, ध्यान दीजिएगा, यदि वे एक ही दिशा में चल रही हैं तो एक दूसरे को पार करने में 50 सेकंड का समय लेती है। प्रत्येक Train की लंबाई, लंबाई मतलब दूरी, दूरी बराबर क्या होता है? चाल गुने समय। दूरी बराबर क्या होता है? चाल गुने समय। लंबाई यानी कि दूरी, आप सब स्टूडेंट देखिएगा, लंबाई, लंबाई मतलब क्या होता है? लंबाई यानी कि दूरी, और दूरी बराबर क्या होता है बताएँ आप सभी स्टूडेंट, दूरी बराबर क्या होता है? चाल गुने समय। हाँ, चाल गुने समय। तो चाल क्या है बताएँ आप सभी स्टूडेंट, चाल क्या है? सापेक्ष चाल क्या है? 10 मीटर पर सेकेंड। समय कितना ले रही है? 50 सेकेंड। समय कितना ले रही है? 50 सेकेंड। बताएँ आप सभी स्टूडेंट, तो आंसर क्या होगा? 50 दहा में 500 मीटर, 500 मीटर। अब यहाँ पे ये जो लंबाई है, यहाँ पे दो ट्रेनों की है, ये जो लंबाई है दो ट्रेनों की है, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है दो समान लंबाई की ट्रेनें, लंबाई क्या है? समान, तो ये दो ट्रेनों की लंबाई है। ध्यान दीजिएगा, ये जो लंबाई है वो क्या है? दो ट्रेनों की, हाँ दो, दो ट्रेनों की लंबाई, दो ट्रेनों की लंबाई है। तो एक Train की लंबाई क्या होगी? एक Train की लंबाई, एक Train की लंबाई क्या होगी? 500 बटा का दो, दो है तो दो से भाग करेंगे, 250 मीटर। ये आंसर होगा। आंसर क्या होगा? ये होगा। समझ में आया? आंसर क्या होगा? ये होगा। बहुत अच्छे, हाँ, एक Train की लंबाई 250 मीटर, वेरी गुड, बहुत अच्छे, एकदम सही है आप सभी स्टूडेंट। इतना अगर समझ गए तो आप लोग बहुत अच्छे स्टूडेंट हैं। अब देखिए, अब आप लोगों को ज्यादा कुछ नहीं करना, अब हम आप लोगों को बता रहे हैं, देखिएगा आप सभी स्टूडेंट और समझने का एक बार और प्रयास करेंगे। अब यहाँ पे देखिए, हम लोगों से पूछ क्या रहे, दूसरे में पूछ रहे, दूसरा जो क्वेश्चन है, यदि वह विपरीत दिशा से आ रही हो तो एक दूसरे को पार करने में पांच सेकंड का समय लेती हैं, तो प्रति एक, यानी कि ये प्रत्येक है, प्रति एक नहीं मतलब प्रत्येक है, हाँ प्रत्येक, प्रत्येक Train की लंबाई ज्ञात कीजिए। दूसरा क्वेश्चन का आंसर कहां पे दे दे, यहां पे देखिए आप सब स्टूडेंट, दूसरा यहां पे सॉल्व कर देते हैं अलग कलर से ताकि आप सब स्टूडेंट को पता चले। हाँ सेकंड वाले का देखिएगा, एक की चाल क्या है, एक की चाल क्या है, बहत्तर किलोमीटर पर आवर। दूसरी जो Train आ रही है उसकी, हाँ देखिएगा यहां कह रहा है विपरीत दिशा से आ रही है, दूसरी जो Train आ रही है उसका क्या है, 108 किलोमीटर पर आवर, ठीक है, हाँ 108 किलोमीटर पर आवर इस तरह से आ रही है। तो सापेक्ष चाल यहां पे क्या होगा, यहाँ पे जो सापेक्ष चाल होगा, आप सभी स्टूडेंट बताएँ, सापेक्ष चाल यहाँ पे क्या होगा? जब विपरीत दिशा से आ रही है, एक दूसरे की तरफ़ आ रही है तो सापेक्ष चाल क्या होता है? जुड़ जाता है, स्पीड बढ़ जाता है, पता है ना? तो सापेक्ष चाल क्या होगा? बहत्तर प्लस एक सौ आठ, तो ये हो जाएगा एक सौ, क्या होगा? एक सौ अस्सी किलोमीटर पर आवर। तो इसको जब आप मीटर पर सेकंड में बदलेंगे, ध्यान दीजिएगा, जब आप इसको मीटर पर सेकंड में बदलेंगे तो 180 गुने पांच बटा का 18, तो 18 दहा में 180, 10 पच्चे, ये मीटर पर सेकंड में आ रहा है, ध्यान दीजिएगा। तो 10 पच्चे क्या होगा? 50 मीटर पर सेकंड, 50 मीटर पर सेकंड हो जाएगा, ये आप सबको पता है। और ध्यान दीजिए, दूरी बराबर क्या होगा? दूरी बराबर, दूरी यानी कि लंबाई, दूरी बराबर क्या होता है? चाल गुने समय। तो यहां पे आप सबको पता है, लिख देते हैं दूरी बराबर, दूरी बराबर क्या होता है? चाल गुने समय, चाल गुने समय। तो यहां पे चाल क्या है? 50 मीटर पर सेकेंड, और समय कितना ले रही है एक दूसरे को पार करने में? 5 सेकेंड का, 5 सेकेंड का। आप सभी स्टूडेंट देखिएगा, तो 50 पच्चे, ध्यान दीजिए, 5 पच्चे 25, 250, ये 250 मीटर क्या होगा? 250 मीटर, यहां पे लिख देते हैं 250 मीटर। यहां पे क्या आया? दो ट्रेनों की लंबाई आई, यहां पे जो आया वो दो ट्रेनों की लंबाई आई। तो एक train की लंबाई क्या होगी? हाँ, अगर इस क्वेश्चन की बात किया जाए तो एक train की लंबाई इस क्वेश्चन से आ रहा है 125 मीटर, इससे आ रहा है क्या? 250 मीटर। तो कंफ्यूज नहीं होना, दोनों क्वेश्चन अलग अलग है। अब आप लोग ये ना सोचिएगा कि सर इसमें train की लंबाई इतनी है, इसमें क्यों इतनी है। तो यहां पे देखिए जो समय दे रहा है ना, हाँ, उस पे भी डिपेंड कर रहा है, ठीक है। हाँ, तो ये चीज आप लोगों को समझना है। तो एक train की लंबाई यहां पे लिख देते हैं, एक train की लंबाई, एक train की लंबाई क्या होगा? 250 का आधा 125 मीटर, हाँ 125 मीटर, ठीक है, समझ में आ गया। देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, यहां पे क्वेश्चन आया train की लंबाई कितनी है, तो यहां पे जो आंसर होगा वो होगा 250 मीटर। और यहां पे देखिए लंबाई कह रहा है क्या होगा, वो होगा 125 मीटर, ठीक है। हाँ, समझ में आया, 250 मीटर 125 मीटर, वेरी गुड। जितने स्टूडेंट जितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं एकदम सही है, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ गए हैं, ठीक है। चले नेक्स्ट देखें, अगला क्वेश्चन आप सभी स्टूडेंट देखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को आप सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे और समझने का प्रयास करेंगे, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को देखिएगा, समझना बहुत ही जरूरी है। क्वेश्चन नंबर 12 क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखेंगे। क्वेश्चन है, देखिए, एक रेल, एक रेल मतलब एक train 300 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म तथा उस पर उस पर खड़े व्यक्ति को क्रमशः 25 सेकेंड और 10 सेकेंड में पार कर लेती है। बताए यह रेलगाड़ी एक 200 मीटर लंबे RAILWAY प्लेटफॉर्म को पार करने में कितना समय लेगी? क्वेश्चन आसान है, लेकिन बस पहले क्वेश्चन आप लोगों को समझना है। क्वेश्चन में बोल रहा है एक रेल मतलब एक Train है 300 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म और उस पर खड़े व्यक्ति, प्लेटफॉर्म को पार करने में 25 सेकेंड और व्यक्ति को पार करने में 10 सेकेंड का समय लेती है। ठीक है, हाँ 10 सेकेंड का समय ले। तो कह रहा है यही रेलगाड़ी, यही रेलगाड़ी अगर 200 मीटर, 200 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म हो तो उसको पार करने में कितना समय लेगी, ये चीज है। तो यहां पे आप सभी स्टूडेंट देखिए, व्यक्ति को पार करने में कितना ले रही है, व्यक्ति को पार करने में कितना समय ले रही है, 10 सेकेंड। तो व्यक्ति को पार करने का मतलब क्या होता है, व्यक्ति, पोल, खंभा, सिग्नल, इनको पार करने का मतलब क्या होता है, Train की, हाँ इनके पार करने में जो दूरी तय होती है वो होती है Train की लंबाई, आपको पता है। तो ध्यान दीजिए, ज्यादा कुछ करना नहीं है इसमें। आप सभी स्टूडेंट देखें, मान लेंगे दोस्तों, सभी स्टूडेंट देखेंगे जो Train की लंबाई है, Train की लंबाई, सभी स्टूडेंट समझेंगे इसको, हाँ Train की लंबाई, Train की लंबाई दिया नहीं है, हाँ Train की लंबाई एक्स मीटर मान लेते हैं, एक्स मीटर। हाँ चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। देखिएगा चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। अब यही आप लोगों को समझना है, अगर इतना समझ जाएंगे तो बहुत आसानी हो जाएगी। चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। अब देखिए अभी आप लोग समझेंगे, तो यहां पे देखिए जब व्यक्ति को पार करेगी तो दूरी कितना तय करेगी, Train अपनी लंबाई। देखिएगा पहले आप सभी स्टूडेंट Train की लंबाई निकालेंगे, एक्स बटा का समय कितना ले रही है, 10 सेकेंड, एक्स बटा का 10। ये क्या आया, चाल, क्या आ गया, मीटर पर सेकेंड में, ठीक है। यहां पे एक चाल आया, ये क्या आया, व्यक्ति को पार करने में, ठीक है। अब देखिए एक और चाल आएगा, हाँ सभी स्टूडेंट देखिए चाल वन है, ये चाल वन है और एक और चाल है, चाल वन लिख देते हैं या रहने देते हैं। देखिएगा आप सभी स्टूडेंट देखेंगे, सीखेंगे, समझेंगे, ठीक है। हाँ अब उसके बाद से एक और चाल आएगा, जब प्लेटफॉर्म को पार करेगी तो चाल बराबर दूरी बटा समय है, यहां पे फिर से लिख देते हैं ताकि आप सभी स्टूडेंट कंफ्यूज ना हो, चाल बराबर दूरी बटा समय, पता है। अब देखिए जब प्लेटफॉर्म को पार करेगी, जब प्लेटफॉर्म को पार करेगी, आप सभी स्टूडेंट सीखेंगे, समझेंगे, अभी आसान तरीका भी बताएंगे। पहले देखिए जब प्लेटफॉर्म को पार करेगी तो कितना समय ले रही है, 25 सेकंड। प्लेटफॉर्म को पार करने का मतलब platform plus train, platform plus train, समझ रहे हैं आप सभी स्टूडेंट। मतलब प्लेटफॉर्म की लंबाई कितनी है, प्लेटफॉर्म की लंबाई कितनी है, 300 है, और Train की लंबाई कितनी है, एक्स है।
Train की लंबाई क्या है? X है। और समय कितना ले रही है? 25 सेकेंड। कितना? 25 सेकेंड। तो ये क्या हो जाएगा? मीटर पर सेकेंड। क्या होगा? मीटर पर सेकेंड। एक चाल ये आया, एक चाल ये आया। Train क्या है? Train एक ही है, तो चाल क्या होगा? बराबर होगा। तो ये चाल बराबर ये चाल, हम बोल सकते हैं चाल बराबर होगा। कहने का मतलब है यहाँ पे आप सभी स्टूडेंट देखेंगे x बटा का 10 मीटर पर सेकेंड ये बराबर होगा इस चाल के, यानी कि ध्यान दीजिएगा 300 प्लस x बटा का 25 के। हाँ समझ रहे हैं, 300 बटा 25 के, क्योंकि ये चाल और ये चाल दोनों बराबर होंगे। क्यों बराबर होंगे? क्योंकि Train एक ही है। अब ज्यादा कुछ नहीं करना है। अब देखिए, अब आ रहा है कुछ स्टूडेंट का आंसर भी आया, तो आप इसको छोटा कर लीजिए, पांच दूना के दस, पांच पचे पच्चीस, और पांच से एक्स में गुना करेंगे पांच एक्स बराबर दो से करेंगे तो तीन दूना के छह सौ प्लस ये होगा दो एक्स, ठीक है। तो दो एक्स इधर आएगा तो क्या होगा, थ्री एक्स बराबर होगा ये छह सौ, थ्री एक्स बराबर छह सौ, तो एक्स बराबर क्या हुआ, तीन दूना के छह, एक्स बराबर दो सौ। हाँ, x बराबर क्या आया, 200 मीटर। हाँ, x बराबर क्या आया, 200 मीटर। अब यहां से क्या आ गया, Train की लंबाई आ गई 200 मीटर। Train की लंबाई आ गई क्या, 200 मीटर। X की वैल्यू आ गई क्या, 200 मीटर। अब आप सभी को मिल गया 200 मीटर। हम लोगों से पूछ रहा है, बताए यह रेलगाड़ी 200 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करने में कितना समय लेगी। तो समय बराबर क्या होता है, बताएं आप सभी स्टूडेंट। समय बराबर, समय बराबर क्या होता है, दूरी बटा का चाल। समय बराबर क्या होता है, दूरी बटा का चाल। दूरी क्या होगा, देखिएगा 200 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म और 200 मीटर लंबी Train. समझ में आया? देखिए Train की लंबाई कैसे निकाले, पता लगा, दोनों चाल को कंपेयर किए, बराबर किए, ठीक है, हाँ बराबर किए हैं, दोनों चाल बराबर है, ठीक है। 200 मीटर आया तो समय पूछ रहा है, तो समय बराबर दूरी बटा चाल। 200 मीटर अब लंबे प्लेटफॉर्म है, वो प्लेटफॉर्म 300 मीटर वाले की बात नहीं कर रहा है, यहां पे, यहां पे बात कर रहा है 200 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करने में कितना समय लेगी। तो दूरी क्या हो जाएगा, Train की लंबाई 200 प्लस प्लेटफॉर्म की लंबाई 200 और समय, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, समय, समय ध्यान दीजिएगा, समय क्या होगा आप सभी स्टूडेंट बताएं। यहां आप देखिए समय बराबर, ध्यान दीजिएगा, दूरी बटा का चाल। अब चाल क्या है, ध्यान दीजिएगा, चाल क्या है, यहां पे आप सब स्टूडेंट देखेंगे कहीं पे कुछ गड़बड़ कर रहे हैं, 300 200, हाँ कोई नहीं, आप कहीं से भी ला सकते हैं, ध्यान दीजिए समय बराबर आप कहीं से भी ला सकते हैं, समय बराबर ये 400 हो जा रहा है, समय बराबर, समय देखेंगे दूरी बटा का चाल, हाँ दूरी बटा का चाल, दूरी बटा का चाल, यहां पे देखिए दूरी समय यहां पे 10 सेकेंड है अगर आप ले रहे हैं तो, हाँ यहां पे अगर दूरी, ध्यान दीजिए आप सभी स्टूडेंट, अगर दूरी Train की ले रहे हैं, यहां पे देखिएगा यहाँ पे, यहाँ से आप क्या करेंगे, पहले तो समय यहाँ से लाएँगे, यहाँ से समय ला सकते हैं और आप यहाँ से समय ला सकते हैं। पहले यहाँ पे देखना है आप सभी स्टूडेंट, पहले समय देखिए, समय बराबर दूरी बटा का चाल। देखिए दूरी, जब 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 ध्यान दीजिए, जब व्यक्ति को ध्यान दीजिए, जब व्यक्ति को पार कर रही है, ध्यान दीजिएगा, जब व्यक्ति को पार कर रही है तो 10 सेकेंड, जब व्यक्ति को पार कर रही है तो 10 सेकेंड, ठीक है, 10 सेकंड ले रही है तो यहाँ से आप समय ला सकते हैं। ध्यान दीजिए, दूरी, व्यक्ति मतलब व्यक्ति, यहाँ पे ध्यान दीजिए, जब व्यक्ति को पार करेगी तो उसकी दूरी क्या होगी, Train की लंबाई। दो सेकंड आप सब स्टूडेंट समझेंगे, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट थोड़ा सा समझेंगे। तो 200 मीटर होगा, चाल क्या, समय कितना लग रहा है, 10 सेकंड लग रहा है। तो यहाँ से समय क्या आएगा, ध्यान दीजिए, यहाँ से जो समय आएगा वो क्या आएगा, 20 सेकंड, ठीक है, यहाँ से जो समय आएगा वो आएगा 20 सेकंड। अगर हम यहाँ से समय निकाले तो दूरी क्या होगा, Train प्लस, हाँ ध्यान दीजिए, प्लेटफॉर्म प्लस Train, 300 प्लस 200 क्या होगा, 500। ध्यान दीजिए, अगर आप यहाँ से निकालना चाहें 500 और बटा का समय यहाँ पे क्या लग रहा है, 25 सेकंड लग रहा है। जब प्लेटफॉर्म को पार कर रही है तो कितना समय लग रहा है, 25 सेकंड। तो आप यहाँ से भी अगर समय निकालना चाहें तो 25 दूना के 50, यानी आंसर क्या आएगा, 20 सेकंड। हाँ, समय कितना लग रहा है, ध्यान दीजिए आप सभी स्टूडेंट, समय क्या आ रहा है, 20 सेकंड का। हाँ समझ में आ रहा है समय, ध्यान दीजिएगा, 10 की जगह 25 होगा, कहां पे, हाँ 10 की जगह 25 नहीं, आप सभी स्टूडेंट देखिए समझेंगे। X बराबर क्या आया है, x बराबर क्या आया है, ध्यान दीजिएगा, हाँ x बराबर क्या आया है, आप सभी स्टूडेंट देखिएगा, x बराबर क्या आया है, x बराबर 200 मीटर। तो ये Train की लंबाई, अगर Train की लंबाई इतनी है, Train की लंबाई इतनी है, और ध्यान दीजिएगा समय ले रही है 10 सेकेंड, तो आप बताएँ, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, तो यहाँ पे, यहाँ से आप समय बराबर दूरी बटा चाल ला सकते हैं। तो दूरी क्या होगी, Train की लंबाई, चाल क्या है, ध्यान दीजिए आप सभी स्टूडेंट, चाल आपकी क्या है यहाँ पे, दो सेकंड हम आप लोगों को समझा रहे हैं। देखिए चाल क्या है, दो सेकंड हम आप लोगों को समझा रहे हैं, यहाँ पे थोड़ी बहुत कंफ्यूजन हो रही है, कंफ्यूजन नहीं, समय देखिए, समय बराबर दूरी बटा चाल, चाल यहाँ पे आप लोगों ने निकाला, ध्यान दीजिएगा, चाल Train की लंबाई एक्स मीटर, दो सेकंड थोड़ा सा सोचना पड़ेगा यहाँ पे, चाल बराबर दूरी बटा समय, यहाँ से हम लोग चाल लाए, दोनों चाल को कंपेयर किए तो Train की, Train की लंबाई आ गई। अब देखिए Train की लंबाई, समय बराबर दूरी बटा चाल, तो दूरी क्या है, ध्यान दीजिएगा, दूरी क्या है, आप सब स्टूडेंट देखें दूरी क्या है, यहाँ पे आप सब स्टूडेंट देखेंगे दूरी जो है वो क्या होगी, हाँ समय बराबर दूरी बटा चाल, 20 सेकंड का समय लग रहा है, दो सेकंड हम देखते हैं क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ तो नहीं है, एक बार हम देख लेते हैं फिर आप लोगों को बताते हैं।
हाँ चलिए देखेंगे आप सब स्टूडेंट। हाँ क्वेश्चन सही है, क्वेश्चन में कोई गड़बड़ी नहीं है, क्वेश्चन में कोई गड़बड़ी नहीं है। पहले आप सभी स्टूडेंट स्पीड निकाल लीजिए, स्पीड ध्यान दीजिए, यहाँ से Train आ गई ना, ध्यान दीजिएगा, चाल पहले आप सभी स्टूडेंट निकालेंगे। सभी स्टूडेंट क्या करेंगे, चाल निकालेंगे। ध्यान दीजिएगा, पहले क्या करना है, चाल निकालना है। यहाँ पे आप लोग देखिए 20 सेकंड आ रहा है, अच्छी बात है, ध्यान दीजिए। यहाँ से क्या करेंगे, थोड़ा सा देखेंगे, कंफ्यूज नहीं होना है। आप चाल निकालेंगे, चाल बराबर दूरी बटा समय। यहाँ पे जब जो होगा, आप सभी स्टूडेंट देखिए कलर चेंज कर दे रहे हैं, हाँ कंफ्यूज नहीं होना है आप सभी स्टूडेंट। तो यहाँ पे जो होगा, Train की लंबाई 200 आया है तो 200 बटा का, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, 200 बटा का 10 करेंगे तो क्या हो जाएगा, हाँ क्या होगा, 20 मीटर पर सेकेंड। हाँ बताएँ आप सभी स्टूडेंट क्या रहा है, 20 मीटर पर सेकेंड। आप चाहे तो यहाँ से निकाल सकते हैं, यहाँ से देखिए x बराबर क्या आया है, 200 मीटर, Train की लंबाई क्या आया है, 200 मीटर, तो 300 प्लस 200 क्या होगा, 500, 500 बटा का 25, 500 बटा का 25, चाल बराबर दूरी बटा समय, समय इसमें क्या 25 सेकंड के ले रही है, तो आप देखेंगे 25 दूना के 50, 20 मीटर पर सेकंड। अब अब आप देख रहे हैं दोनों तरफ, यहाँ पे आप सब स्टूडेंट देखिएगा, आप देख रहे हैं दोनों तरफ जो इसकी स्पीड आ रही है वो 20 मीटर पर सेकंड है। क्या है, चाल क्या है, 20 मीटर पर सेकंड, क्योंकि चाल जो है Train एक ही है तो चाल बराबर है। 20 मीटर पर सेकंड यहाँ से भी आ रहे हैं, यहाँ से भी 20 मीटर, तो दोनों में कहीं से भी आप निकालेंगे तो 20 मीटर पर सेकंड ही आएगा। हम लोगों से क्या पूछ रहा है, हम लोगों से पूछ रहा है, आप सभी स्टूडेंट देखेंगे यहाँ पे, आप सभी स्टूडेंट देखेंगे, हम लोगों से पूछ रहे हैं बताए यह रेलगाड़ी एक 200 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को, 200 मीटर यहाँ पे कह रहे हैं बताए यह रेलगाड़ी एक 200 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करने में कितना समय लेगी। तो दूरी जो होगा दोस्तों वो होगा 200 मीटर Train की लंबाई और प्लस 200 मीटर क्या है, प्लेटफॉर्म की लंबाई। और चाल जो आया है, चाल ध्यान दीजिएगा, जो चाल आया है वो 20 मीटर पर सेकंड आया है। आप यहाँ से देखिए या यहाँ से देखिए, क्योंकि Train एक ही है। तो इसे क्या करेंगे आप सभी स्टूडेंट, 20 से भाग करेंगे तो 400, ध्यान दीजिएगा 400 बटा का 20, तो समय क्या होगा बताएँ आप सभी स्टूडेंट, 20, ध्यान दीजिए दो दूना के चार, बीस बीस हम चार सौ, तो ये होगा 20 सेकेंड। क्या होगा आप सभी स्टूडेंट बताएँ क्या होगा, 20 सेकेंड, ये आपका आंसर होगा। हाँ कंफ्यूज कहीं नहीं होना है, हाँ समझना है आप लोगों को, क्या होगा 20 सेकेंड। समझ में आया, आसान है, हाँ कंफ्यूज नहीं होने हैं। देखिए एक बार और हम इस क्वेश्चन को समझा देते हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसको आप लोगों को समझना है। देखिएगा पहले देखिए हम लोग क्या माने, Train की लंबाई x मीटर, तो चाल बराबर दूरी बटा समय, व्यक्ति को पार करेगी मतलब अपनी अपनी लंबाई पार करेगी x बटा का 10, क्योंकि व्यक्ति को पार करने में 10 सेकंड को और प्लेटफॉर्म को पार करने में 25 सेकंड का ले रही है। तो चाल बराबर दूरी बटा समय, दूरी क्या होगी, Train की लंबाई होगी, सभी स्टूडेंट समझेंगे। दस बटा सॉरी एक्स बटा का 10 मीटर पर सेकेंड, ध्यान दीजिए। फिर उसके बाद से एक और चाल, जब अब जब किसको प्लेटफॉर्म को पार करेगी तो दूरी बटा समय, प्लेटफॉर्म है 300 मीटर, देखिए एक ध्यान दीजिए Train की लंबाई और प्लस ध्यान दीजिए 300 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म है, ध्यान दीजिए, एक रेल 300 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म प्लेटफॉर्म प्लस Train बटा का 25 ये मीटर पर सेकंड, दोनों को हम कंपेयर किए तो Train की लंबाई आ गई 200 मीटर। जब Train की लंबाई 200 मीटर आ गई तो यहाँ से हम स्पीड निकाले 200 बटा का 10 किए तो 20 मीटर पर सेकंड। समझ में आ रहा है? हाँ ध्यान दीजिए, पहले भी आ रहा था आंसर, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा समझ लीजिए ताकि आसान हो जा सके आप लोगों को समझाना। तो देखिए 200 बटा का 10 मतलब 20 मीटर पर सेकेंड यहाँ से आ जाए। आप चाहे तो चाल यहाँ से भी निकालेंगे तो 300 प्लस 200 क्या होगा? 500। 500 बटा 25 करेंगे तो 20 मीटर पर सेकेंड। चाल क्या है? दोनों जगह समान ही है। क्यों है? क्योंकि Train एक ही है तो स्पीड एक ही होगा, इसीलिए हम यहाँ पे दोनों चालों का तुलना करके Train की लंबाई ला दिए, Train की लंबाई ला दिए, ठीक है। हाँ देखिए, तो अब यहाँ पे 20 मीटर पर सेकंड, 20 मीटर पर सेकंड, Train की जो चाल है वो 20 मीटर पर सेकंड है और Train की जो लंबाई है वो 200 मीटर है। यहाँ तक तो आप सबको क्लियर है। हम लोगों से पूछ रहा है समय कितना लगेगा 200 मीटर एक लंबे प्लेटफॉर्म को, इस प्लेटफॉर्म को नहीं, एक अलग प्लेटफॉर्म है वो, उसकी जो लंबाई है वो 200 मीटर है। 200 मीटर प्लेटफॉर्म की लंबाई और Train की लंबाई, यानी प्लेटफॉर्म को जब पार करेगी तो Train अपनी भी लंबाई पार करेगी, यानी कि 200 प्लस 200 400, चाल क्या है 20 मीटर पर सेकंड है, तो 400 मीटर दूरी तय करने में कितना समय लगेगा? 20 सेकंड। समझ में आ गया? हाँ समझ में आ गया, बहुत अच्छे। हाँ कंफ्यूजन कोई नहीं है, समझा चुके हैं, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ चुके हैं, क्योंकि स्पीड क्या है सेम है, इसीलिए यहाँ पे तुलना करके हम क्या लाए, Train की लंबाई लाए। क्या किए यहाँ पे, क्या किए कंपेयर करके, हाँ दोनों को, हाँ दोनों को बराबर किए, स्पीड, पहला स्पीड और दूसरा स्पीड, तो यहाँ से Train की लंबाई आ गई। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं चाल क्या है, समान है। आप यहाँ से चाल ला दीजिए या यहाँ से ला दीजिए, चाल दोनों जगह क्या होगी, समान है, ठीक है, समझ में आ गया। तो यहाँ देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, समय बराबर दूरी बटा चाल, तो यहाँ पे जो दूरी है वो 200 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म है और Train की जो लंबाई है वो 200 मीटर, यानी कि 400 मीटर दूरी। हाँ चाल क्या है 20 मीटर पर सेकेंड, तो कितना समय लगेगा 20 सेकेंड, 20 सेकेंड आंसर होगा। वेरी गुड, समझ में आ गया? हाँ समझ में आ गया, हाँ एकदम सही है, सभी स्टूडेंट एकदम सही है। बस आप लोगों को यहीं पे समझना है, थोड़ा सा समझना है। यहाँ पे Train की लंबाई हम माने हैं एक्स मीटर, Train की लंबाई एक्स मीटर। चलिए एक और क्वेश्चन आप लोग देख लीजिए ताकि कंफ्यूजन आप लोगों का दूर हो जाए और रेलगाड़ी के प्रश्न में आप लोग कभी कंफ्यूज ना हो। चलिए देखेंगे आप सभी स्टूडेंट, एक और क्वेश्चन आप सभी स्टूडेंट देखिए। तो ये जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह देखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखेंगे, समझने का प्रयास करिए। एक बार में नहीं समझ में आता है तो दो बार देखिए, समझ में आएगा। चलिए ये क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें तो ये जो क्वेश्चन है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है, एक रेलगाड़ी एक समान चाल से चलते हुए एक एक मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 18 सेकेंड तथा ये 18 सेकेंड है 18 सेकेंड तथा 120 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 15 सेकेंड में पार करती है। रेलगाड़ी की चाल ज्ञात करिए, रेलगाड़ी की चाल, रेलगाड़ी की चाल ज्ञात करिए। तो रेलगाड़ी की चाल कैसे निकालेंगे आप बताइए। सेम क्वेश्चन है जैसे पिछला क्वेश्चन कराए हैं। हाँ, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग दे, क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन अभी हम आप लोगों को पिछला क्वेश्चन कराए हैं, सेम उसी टाइप का है। आंसर इसका आप सभी स्टूडेंट दे सकते हैं। देखिए रेलगाड़ी की चाल, पहले तो देखिए इसमें रेलगाड़ी की लंबाई दिया हुआ है, नहीं दिया हुआ है, तो आप क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा, रेलगाड़ी की लंबाई, रेलगाड़ी की लंबाई, रेलगाड़ी की लंबाई मान लेते हैं एक्स मीटर है। हाँ एक्स मीटर है। अभी देखिएगा आप सब स्टूडेंट देखेंगे तो समझ में आएगा। एक रेलगाड़ी एक समान चाल से चलते हुए एक सौ बासठ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 18 सेकंड में पार करती है। तो चाल बराबर क्या होता है बताएं आप सभी स्टूडेंट, चाल बराबर क्या होता है? चाल बराबर दूरी बटा समय। चाल बराबर क्या होता है? दूरी बटा समय। तो पहला जो प्लेटफॉर्म है उसकी लंबाई है एक सौ बासठ मीटर, कितना है? एक सौ बासठ मीटर है, और प्लस Train की जो लंबाई है एक्स मीटर है। समय कितना ले रही है? 18 सेकंड ले रही है। तो ये क्या हो जाएगा, जो चाल आएगा, ये जो चाल आया वो क्या आ जाएगा, एक सौ बासठ प्लस एक्स बटा अठारह मीटर पर सेकेंड। ये एक चाल हुआ, एक और चाल आएगा, ध्यान दीजिएगा, एक दूसरा जब ध्यान दीजिएगा, हाँ अब यहां से देखिएगा चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय। तो यहां पे कह रहा है कि 120 मीटर, ध्यान दीजिएगा 120 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करने में 15 सेकंड लेती है। अब यहां से देखिएगा, यहां पे चाल बराबर क्या होगा, चाल बराबर दूरी बटा समय। तो 120 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म है, ध्यान दीजिएगा, चाल देखिए, चाल दोनों समान है, चाल क्या है, समान है। तो यहां दोनों चाल निकाल के आप क्या करेंगे, बराबर रखेंगे, तो क्या आएगा, Train की लंबाई आ जाएगी। देखिएगा तो 120 प्लस Train की लंबाई x मीटर और समय कितना ले रही है बताएं, 15 सेकंड का। समय कितना ले रहा है, 15 सेकंड का। तो ये आपका आ जाएगा मीटर पर सेकंड। अब दोनों चालों की तुलना करेंगे, क्या करेंगे, दोनों चालों की तुलना करेंगे। तो तुलना यहां पे कर रहे हैं, देखिए एक सौ बासठ प्लस एक्स बटा का, ध्यान दीजिए 18 है और बराबर इधर क्या है 120, 120 प्लस एक्स बटा का, यहां पे क्या है 15 है। सभी स्टूडेंट देखेंगे यहां पे क्या है 15 है, अच्छे से देखेंगे समझ में भी आएगा आप लोगों को, ठीक है। अब देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना, आप इसको कंपेयर करेंगे तो इसे आप देखिए तीन से घटा सकते हैं, तीन छह के अठारह, तीन पच्चे पंद्रह, ठीक है, तीन छह के अठारह, तीन पच्चे पंद्रह। अब देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, सोलह पच्चे अस्सी, पांच दूना के दस, यानी कि आठ सौ दस प्लस पांच से एक्स में करेंगे तो पांच एक्स बराबर छह से बारह छह के बहत्तर, सात सौ बीस प्लस सिक्स एक्स। ये फाइव एक्स उधर जाएगा तो क्या होगा, माइनस में हो जाएगा, तो एक्स, एक्स बराबर क्या होगा, ये 720 इधर आएगा तो माइनस में होगा, तो ये हो जाएगा 80 10 90 तो x बराबर क्या होगा? X बराबर क्या होगा? 90 मीटर। ये क्या आया? ये Train की लंबाई आ गई। ये क्या आ गई? Train की लंबाई। तो Train की क्या पूछ रहे हैं? चाल पूछ रहे हैं। क्या पूछ रहे हैं? Train की चाल पूछ रहे हैं। तो Train की चाल के लिए आप क्या करेंगे? दोनों में कहीं पे भी x बराबर 90 मीटर रख के ला सकते हैं आंसर। क्या पूछ रहा है? बताएँ। हाँ हाँ, Train की हम लोगों से पूछ रहा है चाल, तो चाल बराबर दूरी बटा समय। तो दूरी ध्यान दीजिए आप सभी स्टूडेंट, हाँ दूरी क्या होगा? प्लेटफॉर्म प्लस Train की लंबाई। कहीं से भी आप चाहें तो क्या ला सकते हैं? चाल ज्ञात कर सकते हैं। तो चाल क्या होगा बताएं तो आप सभी स्टूडेंट एक बार जल्दी से आंसर दीजिए। चाल क्या होगा? ध्यान दीजिए, चाल बराबर दूरी बटा समय। यहां से कहीं से भी आप चाल ला सकते हैं। तो देखिए हम कलर चेंज कर देते हैं ताकि आप लोगों को पता चले। देखिए चाल बराबर क्या होता है? दूरी बटा समय। तो यहां पे देखिए प्लेटफॉर्म की लंबाई क्या है? एक सौ बासठ है, एक सौ बासठ प्लस Train की लंबाई क्या है? नब्बे है, और बटा का ध्यान दीजिएगा समय कितना ले रहा है यहां पे 18 सेकेंड। तो आप इसको सॉल्व करेंगे, जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो यहां पे देखिएगा यहां पे क्या हो जाएगा, देखिए जोड़ेंगे आप सभी स्टूडेंट, तो ये दो और नौ छह पंद्रह का पांच हासिल एक, दो सौ बावन, दो सौ बावन बटा का अठारह, तो अठारह से कटेगा, अठारह एकम अठारह, हाँ अठारह एकम अठारह और सात बहत्तर, अठारह चौक बहत्तर, तो इसकी जो चाल हो जाएगा बताएं आप सभी स्टूडेंट, हाँ चौदह मीटर पर सेकेंड। क्या पूछ रहे हैं? Train की चाल चौदह मीटर पर सेकेंड। यही आपका क्या होगा? आंसर होगा। आप चाहें तो चाल यहां से भी ला सकते हैं, वेरी गुड, जितने स्टूडेंट चौदह मीटर पर सेकेंड आंसर दे रहे हैं एकदम सही। आप चाहें तो चाल यहां से भी ला सकते हैं। देखिए Train प्लेटफॉर्म की लंबाई 120 मीटर और Train की लंबाई क्या है? X बराबर 90 आया है, 90 और बटा का यहां पे आप सभी स्टूडेंट देखेंगे समय दिया है 15 सेकंड। तो जब इसको आप आगे बढ़ाएंगे, ध्यान दीजिएगा, आगे जब आप इसको बढ़ाएंगे सभी स्टूडेंट देखेंगे, समझने का प्रयास करेंगे, तो 120 और 90 जोड़ेंगे तो क्या होगा? 210, 210 बटा का 15, 15 से ये कटेगा, 15 एकम 15 और 15 चौको 60, क्या आया? 14 मीटर पर सेकेंड। दोनों में कहीं पे भी रखेंगे तो आपका 14 मीटर पर सेकेंड ही आएगा, ठीक है। हाँ दोनों में आप कहीं पे भी रखेंगे तो क्या आएगा? 14 मीटर पर सेकेंड आएगा। हाँ 14 मीटर पर सेकेंड। समझ में आया? बताएं एक बार आप सभी स्टूडेंट। हाँ समझ में आया? हाँ वेरी गुड, बहुत अच्छे, जितने स्टूडेंट 14 मीटर पर सेकेंड बता रहे हैं। एक और तरीका बता देते हैं, मेथड टू आप लोग देख लीजिए। हाँ मेथड टू आप सभी स्टूडेंट देख लीजिए, एक बार समझ लीजिए। हाँ मेथड टू, चलिए मेथड टू हम आप लोगों को बता रहे हैं। हाँ मेथड टू भी समझिएगा आप सभी स्टूडेंट। देखिए यहां पे जो आप सभी स्टूडेंट देखेंगे, आप सभी स्टूडेंट देखेंगे, सीखेंगे, प्लेटफॉर्म की जो लंबाई है वो क्या है? प्लेटफॉर्म की जो लंबाई है वो क्या है? एक सौ बासठ है। एक प्लेटफॉर्म जो दूसरी है उसकी जो लंबाई है वो क्या है? वो क्या है? 120 है।
120 और एक जो है एक सौ बासठ है। मतलब 100 यहाँ तक इसकी जो लंबाई होगी, दोनों प्लेटफॉर्म आप लोग देखिएगा 120 है और यहाँ पे भी 120 और आपका प्लस क्या होगा, ये जो लंबाई होगा, देखिए एक सौ बासठ है तो ये होगा 42। यहाँ पे थोड़ा सा समझना है, अगर ये समझेंगे तो इतना आप लोगों को करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, डायरेक्ट आंसर देंगे। देखिएगा एक, एक प्लेटफॉर्म है एक सौ बासठ मीटर और एक है 120। समझिएगा आप सभी स्टूडेंट, यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा समझना है, ये देखिएगा ये मेथड टू है, मेथड टू और बहुत ही आसान है, अगर आप समझेंगे तो तुरंत आंसर आएगा। एक सौ बासठ है, ये 120 है, 120 तो ये भी इतना 120 इतना अधिक है। जो बड़ा वाला प्लेटफॉर्म है वो कितना अधिक है, 42, हाँ 42 मीटर अधिक है। समझिएगा आप स्टूडेंट, 42 मीटर अधिक है, देखिएगा। और समय जो लग रहा है देखिएगा, बड़े प्लेटफॉर्म को पार करने में 18 सेकंड लग रहा है, छोटे प्लेटफॉर्म को पार करने में 15 सेकंड लग रहा है। देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, बड़े प्लेटफॉर्म को पार करने में 18 सेकंड, छोटे प्लेटफॉर्म को पार करने में 15 सेकंड। तो समय में कितना कमी लग रहा है, तीन सेकंड का। डिफरेंस कितना आ रहा है, तीन सेकंड का। यानी ये जो ज्यादा वाला है इसको, हाँ, इसको पार करने में तीन सेकंड ज्यादा लग रहा है, तो ज्यादा है कितना, बयालीस मीटर, और समय कितना लग रहा है, तीन सेकंड। ध्यान दीजिएगा, ज्यादा कितना है, बयालीस मीटर, समय कितना लग रहा है, तीन सेकंड। और आप सबसे पूछ रहे रेलगाड़ी की चाल, चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। तो दूरी कितना तय कर रही है, बयालीस मीटर, कितने समय में, तीन सेकंड में। हाँ, तो क्या होगा, बयालीस बटा का तीन, तो बयालीस बटा का तीन मतलब चौदह मीटर पर सेकंड आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे आप सभी को पता है चाल बराबर दूरी बटा समय। हाँ, तो चाल क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिए, चाल क्या होगा, ध्यान दीजिए, दूरी क्या होगा, चाल बराबर बयालीस, और यहाँ पे ध्यान दीजिए आप सभी स्टूडेंट, समय कितना लग रहा है, अठारह सेकंड लग रहा है, पंद्रह सेकंड, तो बयालीस बटा का तीन, तो ये आएगा चौदह मीटर पर सेकंड। यहीं पे आपका आंसर आ गया, सिर्फ इतने में ही। अगर आप समझ रहे हैं, अगर आप समझ रहे हैं तो इतने में ही आंसर है। हाँ, बहुत अच्छे, कुछ स्टूडेंट समझ गए हैं। हाँ, चौदह मीटर पर सेकंड, वेरी गुड। देखिए एक है एक सौ बासठ, दूसरा है 120, तो 120 ये, तो इतना 120 ये, ज्यादा कितना है बयालीस, तो समय में कितना है, ये 18 सेकंड लग रहा है, यहां पे 15 सेकंड लग रहा है, इसको पार करने में 18, इसको 15, ध्यान दीजिए, इसको पार करने में 18, इसको 15, तो समय कितना, तीन सेकंड, दूरी कितना तय कर रही है तीन सेकंड में, बयालीस। तो क्या Train की जो स्पीड होगी वो क्या होगी, चाल बराबर दूरी बटा समय, तो बयालीस बटा का, बयालीस बटा का तीन, बयालीस बटा का तीन, चौदह मीटर पर सेकेंड। वेरी गुड, एकदम सही, जितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं एकदम सही है। चलिए बताइए समझ में आया कि नहीं?
हाँ वेरी गुड एकदम सही है, सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं। ये भी आप कर सकते हैं, ये तो बेसिक तरीका है समझाने के लिए। मेथड टू में मेथड टू में आपको बस देखना है कितना ज़्यादा है। हाँ 120 से कितना? 42 ज़्यादा है। समय में 18 से, ध्यान दीजिए 15 सेकंड लग रहा है एक को 18 तो समय 3 सेकंड ज़्यादा लग रहा है। तो 42 मीटर 42 मीटर चलने में 3 सेकंड लग रहा है तो स्पीड क्या होगा? 14 या बयालीस 14 मीटर पर सेकंड, समझ में आया? तो मेथड टू बहुत आसान है, मेथड टू से आप आंसर दे सकते हैं। हाँ उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ गए होंगे सभी प्रश्नों को बहुत ही अच्छे तरीके से, और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप सभी स्टूडेंट सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों का क्या होता है, रेलगाड़ी के जो प्रश्न है, Train से रिलेटेड जो प्रश्न है, वो यहाँ पे आपके क्या होते हैं, समाप्त होते हैं। अगर इसमें एक दो क्वेश्चन रह भी कभी जाते हैं आप लोगों के हिसाब से तो उसे मिसलेनियस टाइप से करा देंगे। अगर किसी टाइप का कोई क्वेश्चन रहता है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, आप हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। हाँ तो यहाँ पे क्या होता है, जो Train है आपका क्या हुआ, कंप्लीट हुआ। आगे की क्लास में हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे, नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, तो अगली क्लास में आप सभी स्टूडेंट सभी स्टूडेंट प्रेजेंट जरूर रहेंगे। और हम आप लोगों को बता दें, ये जो आपकी आज क्लास चली है, इसका आप सभी स्टूडेंट अगली क्लास में रिवीजन और प्रैक्टिस करके आएंगे और डेली क्लास को ज्वाइन करिए। आप सभी स्टूडेंट मन लगा के पढ़िए। और एक बात और हम आप लोगों से बता दें, अगर अभी तक आप लोग इंस्टाग्राम से नहीं जुड़े तो इंस्टाग्राम को जरूर जुड़ जाइए, इंस्टाग्राम पे SSC maker सर्च करके फॉलो कर लीजिए। कोई भी आपको डाउट है, क्वेरी है तो आप हमसे वहां पे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, मेथड टू सही है, इजी है, आसान है, आप सभी स्टूडेंट कर सकते हैं, ठीक है। और ऐप पे जाके आप सभी स्टूडेंट फाइव स्टार की रेटिंग और बेहतरीन रिव्यू आप।
आज भी याद है मुझे वो दूर गूंजता Train का हॉर्न, जो आज भी मुझे अपनी ओर खींचता है और जिसमें मुझे अपना भविष्य नजर आता है। और सच कहूं तो अब वही मेरा जुनून है, वही मेरी जिद है और वही मेरा सपना।
तो आपकी इसी जिद जुनून और आपके सपने को पूरा करने के लिए हमेशा की तरह एक बार फिर आपके साथ खड़ा है आपका अपना SSC maker परिवार, जिसने सपने देखने वाले लाखों बच्चों के सपनों को अपना सपना माना और पूरी जान झोंक कर उन्हें उनकी मंजिल तक पहुंचाया।
तो यदि आप में भी है वही जिद और वही जुनून, तो हम हैं आपके साथ। RAILWAY में एएलपी तथा टेक्नीशियन बनने का सपना देख रहे विद्यार्थियों के लिए SSC maker लेकर आया है पायलट बैच, जिसे बेहतरीन अनुभवी अध्यापकों की टीम ने मुख्य रूप से RAILWAY एएलपी तथा टेक्नीशियन के एग्जाम के लिए तैयार किया है।
तो देरी किस बात की, आज ही ज्वाइन करें हमारा पायलट बैच और अपने सिलेक्शन की जिम्मेदारी हमें सौंप दे।
पायलट बैच ज्वाइन करने के लिए Download करें SSC maker ऐप और दिए गए नंबर पर कॉल करें।